हेलो बच्चों, तो भाई बहुत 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 स्वागत है आप सबका पूरे जोश के साथ में। तो सबसे पहले how is the जोश भाई, एकदम हाई जोश के साथ में आज पूरा थर्मोडायनामिक्स यहीं के यहीं अभी के अभी रिवाइज कर लेंगे। सारे फॉर्मूलेज वगैरह अभी के अभी यहीं के यहीं याद हो जाएंगे। तो स्टैंडर्ड जो अपना प्रोसेस है, पहले पूरी थ्योरी खटखट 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 खट रिवाइज कर लेंगे, उसके बाद में एक साथ क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे, जिससे आपको ये भी पता पड़ जाए यार कि मुझे कौन सा फॉर्मूला किस टाइम पर लगाना है। ठीक है, तो यार how is the जोश, सबसे पहले फटाफट से एकदम आग लगा दो यार, मतलब एकदम ऐसे बैठ के पढ़ना है अपने को, आग लग जाए पूरी की पूरी एकदम, है ना, खतरनाक तरीके से। ठीक है, कल स्ट्रैटेजी का सेशन भी लिया था भाई, क्या स्ट्रैटेजी रखनी चाहिए, क्या आपको हेल्प है, कैसे करना है। सुबह से आप पढ़ते जाओ, ठीक है, और शाम को जेएमआर में आके JEE Mega Revision तो कर लो, ताकि एक चैप्टर का जितना भी आपका रिवीजन होना चाहिए वो होता चला जाएगा। हो सकता है आपका चैप्टर वीक हो, कोई बात नहीं, ठीक है, ऐप में उसके सब टॉपिक वाइज लेक्चर्स भी हैं, कोर्सेज में उसके लेक्चर भी मिल जाते हैं, वो पढ़ते हुए JEE Mega Revision में देखो पूरा ये इसके जो क्वेश्चन आते हैं ना, पर्टिकुलरली अगर मैं JEE की बात करूं तो 60% इसके इजी होते हैं, 30% मीडियम क्वेश्चंस होते हैं और 10% इसके टफ क्वेश्चंस होते हैं। आप देखोगे अभी कई तो एकदम हलवा, मतलब जिसको आप एकदम ऐसे ताबड़तोड़ फोड़ दोगे एकदम, ठीक है। तो इसमें दो तीन प्रोफाइल्स थर्मोडायनामिक्स में इंपॉर्टेंट होती हैं, तो जो प्रोसेसेस हैं वो इंपॉर्टेंट होते हैं, उनके बल्क मॉडलस इंपॉर्टेंट होते हैं। फिर इसमें अगर अपन कार्नोट साइकिल की बात करें तो कार्नोट साइकिल इसमें इंपॉर्टेंट होता है, उससे क्वेश्चन आ जाते हैं भाई। 2022 में देखें अगर अपन तो भाई जो कार्नोट साइकिल वैसे <clears throat> सो कॉल्ड एडवांस वाले बोलते हैं हमारे उसमें नहीं है, लेकिन वो क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछ लेते हैं इससे ये। तो पूरा जो पार्ट पढ़ेंगे अपन वो पूरा दोनों मेन एडवांस और इनफैक्ट NEET के भी सिलेबस में मौजूद है, ठीक है। तो थ्योरी का रिवीजन लगभग लगभग इसका one hour one hour fifteen minutes में जाएगा। हम सारे फॉर्मूलेस की कॉन्सेप्ट्स और वो सटासट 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 रिवाइज करेंगे। देखो ये शॉर्ट रिवीजन वीडियो है, इसका फायदा क्या है, कम टाइम में पूरे चैप्टर का रिवीजन अपन करने वाले हैं, ठीक है ना। ये लॉन्ग वीडियो नहीं है, ये ध्यान रखना।
सर हम पाँच घंटे का छः घंटे का रिवीजन क्यों नहीं करते? अरे यार भाई वो रिवीजन नहीं होता। एक बात बताओ, अगर छः घंटे आपको थर्मोडायनेमिक्स को डिवोट करने हैं तो इससे बढ़िया तो पूरा का पूरा ही पढ़ लो थर्मोडायनेमिक्स। छः घंटे में थर्मोडायनेमिक्स का रिवीजन नहीं होता, छः घंटे में थर्मोडायनेमिक्स पूरी पढ़ी जाती है। रिवीजन होता है एक सवा घंटे में, तो पहले पूरा थ्योरी का रिवीजन कर लेंगे। बच्चों को ये स्टाइल काफ़ी अच्छी लग रही है, सर पहले पूरा थ्योरी का रिवीजन करते हैं फिर क्वेश्चन का रिवीजन कर लेंगे, ठीक है ना। तो भाई मचा देंगे, फोड़ देंगे, मेहनत करते रहना देखो, ठीक है ना। आज अंतरा का भी एक वीडियो मैंने अंतरा से जो है, अंतरा ने भी एक आप लोगों के लिए एक वीडियो भेजा है कि चार महीने जो आपके पास है उसमें तैयारी कैसे करनी है, ठीक है ना। तो भाई अब एकदम कमर कस लो, तैयार हो जाओ, अब कोई एक्सक्यूजेज नहीं। कल स्ट्रैटेजी का जो सेशन हुआ था सब लोग देख लेना, कल लाइव सेशन लिया था, ठीक है ना। उसमें पूरी स्ट्रैटेजी बताइए चार महीने की अब क्या स्ट्रैटेजी हमको रखनी है, कैसे करना है। उसमें माइंड मैप भी डाउनलोड करने के लिए बोले थे, प्रिंट करा लेना, उसको भी फोड़ना है। चार महीने में 120 दिन कितने से मल्टीप्लाई करना है आपके ऊपर है अब वो। दस घंटे से मल्टीप्लाई करोगे ट्वेल्व हंड्रेड आवर्स होते हैं, बारह घंटे से मल्टीप्लाई करोगे फोर्टीन हंड्रेड फोर्टी आवर्स होते हैं, पंद्रह घंटे से मल्टीप्लाई करोगे अगर तो भैया एटीन हंड्रेड आवर्स होते हैं। अगर एटीन हंड्रेड आवर्स आपने निकाल ली, पंद्रह घंटे तो बहुत मुश्किल है रोज, वो भी पंद्रह घंटे देना मतलब इम्पॉसिबल नहीं है, मुश्किल बहुत है डेली पंद्रह घंटे देना। आज एक बच्चे की स्टोरी बताऊंगा आपको, कल बोला था जिसका टाइम टेबल शेयर करा था, फिर उसका वो भी बताऊंगा क्या इंप्रूवमेंट हुआ है, फिर मोटिवेशन मिलेगा तगड़ा वाला, ठीक है। तो अब आपको क्या करना चाहिए, बच्चे पूछ रहे हैं कुछ, तो भाई स्ट्रेटेजी सेशन जो कल शूट किया था आपके साथ लाइव, जो कल सेशन लिया था बेसिकली, उसको देख लो पूरा, उसमें पूरी स्ट्रेटेजी बताई हुई है, क्या चार महीने में किस लेवल पे आप हो, उस लेवल पे आपको जाके क्या क्या चीजें करनी चाहिए। सिलेबस कंप्लीट है तो ये ये चीजें करनी है, सिलेबस कंप्लीट नहीं है तो ये ये चीजें करनी है। और JEE Mega Revision सीरीज तो करते जाओ यार, इररेस्पेक्टिव ऑफ आप क्या पढ़ रहे हो क्या नहीं पढ़ रहे हो। मैं आपसे सिर्फ दो घंटे तो मांग रहा हूं आपके, सोच के देखो, हम यार कोशिश करके दो घंटे में सारी चीजें समेटते हैं। भाई देखो हम बहुत लंबा टाइम भी ले सकते हैं। आप देखो ये बात अपन इसलिए कर रहे हैं, समझना जरूरी है। क्या है, पूरा पढ़ लो पर वो रिवीजन नहीं होगा, वो टाइम वेस्ट होगा। पूरा पढ़ने के लिए पूरे लेक्चर्स ऑलरेडी अवेलेबल हैं, हाईली विजुअलाइजेशन वाले हैं, इंडिया के बेस्ट विजुअलाइजेशन वाले लेक्चर्स हैं, तो आप क्यों टेंशन लेते हो। इसको रिवीजन की तरह से यूज करो, इसको आप बार बार टू एक्स पे वन पॉइंट फाइव एक्स पे भी देख सकते हो। खटाखट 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 सारे फॉर्मूलेज वगैरह रिवाइज होते चले जाएंगे, ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं भाई। तो भाई देखो इसका एम है 99 परसेंटाइल फोड़ना है। देखो कितने भी अटेम्प्ट हो सकते हैं इस बार, तो पहले अटेम्प्ट में ही टारगेट करो 99 परसेंटाइल फोड़ देंगे, ठीक है। तो भाई इसमें पूरी थ्योरी और पीवाईक्यूज का अपन रिवीजन करेंगे। पीवाईक्यूज से आपको आइडिया भी लगेगा कि यार किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, तो क्वेश्चंस तक साथ में सॉल्व करेंगे, राइट। चलिए बहुत बढ़िया। यार कल कोर्सेज के बारे में बताया था, जिन बच्चों को आप पूरी सिस्टमेटिक तैयारी करनी है, डाउट सॉल्विंग, मेंटरशिप, पूरे videos, revision videos, sheets, test, मतलब पूरा एक गाइडेड वे में चलना है। 2022 वाले बच्चों के लिए ये कोर्सेज हैं, ट्वेल्थ वाले बच्चों के लिए ये है, थर्टींथ वालों के लिए ये है, सेकंड ड्रॉपर्स के लिए ये वाला कोर्स है अचीवर, ड्रॉपर्स के लिए वॉरियर है, और इलेवेंथ से ट्वेल्थ वालों के लिए, सॉरी ट्वेल्थ वालों के लिए प्रहार कोर्स है। इसमें बोर्ड के लिए भी उनके लिए टाइम रिजर्व रख रहा है, तो ये भैया बोर्ड तो देने पड़ेंगे, जिनके बोर्ड चल रहे हैं उनका टाइम यहाँ पर रिजर्व रखा है। ड्रॉपर्स को बोर्ड के टेंशन की जरूरत नहीं है, इसलिए उनका ये है। एक इंफॉर्मेशन शेयर करूंगा, जस्ट इस फ्लैट 60% ऑफ पे भी बिजनेस डेवलपमेंट टीम ने इनपुट दिया है कि सर आप सेशन में एक बार बता देना, अराउंड 50 सीट्स, 40-50 सीट्स ही इनमें बची है, उसके बाद इन कोर्सेज की प्राइस बढ़ जाएगी। जैसे प्रतीक सर ने बोला था यार कि जो जल्दी जागने वाले बच्चे हैं उनके लिए बेनिफिट होना चाहिए, तो 40-50 के बाद यार प्राइस बढ़ जाएंगी, तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप इसको ले सकते हैं बेसिकली, ठीक है। चलो तो यार, और जो 23 वाले बच्चे हैं, जो 11th वाले बच्चे देख रहे हैं, जो 11 टू 12 मूविंग है, उनके लिए प्रहार, अर्ली प्रहार 3.0 लॉन्च करा था बच्चों, ठीक है। वो बच्चे आ, ये अर्ली स्टार्ट करने के लिए है, 11 से 12 मूविंग 23 टू 2023 के बच्चों के लिए ये, और जो अर्ली ड्रॉपर्स है उनके लिए ये वाला कोर्स है अर्ली वॉरियर, ठीक है, जो 23 को एम कर रहे हैं, राइट। चलिए बहुत बढ़िया, इनकी सबकी लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी यार, आप कॉल कर लेना, पता पड़ जाएगा। अब मैं आज जिस बच्चे की आपको स्टोरी बता रहा हूँ ना यार, मतलब फटाफट से पाँच मिनट में अपन इसकी स्टोरी सुनेंगे और मैं इसके आपको रिजल्ट भी दिखाऊंगा। यार इसने टाइम टेबल भेजा था, मैंने कल भी इसका टाइम टेबल बताया था, आज फिर से बता रहा हूँ। देखो यार, इसका नाम जो है सिमरन दास है बच्चे का नाम, ठीक है ना यार। ये इसने जो शेड्यूल भेजा है चार बजे से टेन फोर्टी फाइव तक का, रात को टेन थर्टी तक का पूरा इसने शेड्यूल भेजा है, और इतने प्यारे तरीके से इसने अपना डेली शेड्यूल लिखा है ना यार, मतलब मैं लिटरली फैन हो गया इसका यार, भाई मज़ा आ गया। देखो सर इसका रिजल्ट क्या है, ये ऐसे प्लान तो हम बहुत सारे बनाते हैं पर फॉलो होते हैं नहीं होते हैं, एक दिन होते हैं दूसरे दिन नहीं होते हैं, कोई बात नहीं। देखो इसका आपको रिजल्ट दिखाता हूँ। देखो अपन esaral में वैसे भी सारी चीज़ें लॉक करते हैं। देखो मैं इसका पूरा डेटा आपको दिखाता हूँ, है ना। इसका यार इसने इनरोल किया था esaral में, इसने जो इनरोल किया था वो मैं आपको बताता हूँ। देखो इसकी इनरोलमेंट डेट थी 27 अगस्त 2021 में। ये सेकंड ड्रॉपर का बच्चा है।
इसके मन में आग थी, नहीं सर मेरा नहीं हुआ, कोई बात नहीं, मेरे को मचाना है, मेरी लाइफ में एक बार ही इंजीनियरिंग का चांस आएगा, मैं मचाऊंगा। और फिर जब आईआईटी एडवांस ने जब अनाउंसमेंट किया कि यार अब एडवांस सेकंड ड्रॉपर्स के लिए भी ओपन है, तो भाई इसने गदर मचा दी। ये है ना, देखो इसके पूरे, इसके <clears throat> मेंटर दीपक सर, ठीक है ना, निकिता मैम, ये इनकी मेंटर हैं, ठीक है ना। पूरे क्या क्या बात हुई, देखो हर मतलब फ्रीक्वेंट इंटरवल्स में इनसे जो जो बात होती है ना वो सब लॉक करा जाता है। देखो इतनी सारी बात मेंटर्स कर चुके हैं, ये एक एक चीज का लॉक करा था, दीपक सर इसके मेंटर हैं, ठीक है ना। अब मजे की बात देखो आपको बताता हूँ, देखो ये ये जो इसका जो यूसेज डेटा है ये अभी तक मतलब लगभग लगभग सितंबर से लेकर अभी तक जो ऐप में लॉक हुआ है, और ये एसडी कार्ड से पड़ता है ये, तो इसका समय समय पर एक साथ डेटा आता है बल्क में, जब ये नेट से कनेक्ट करता है तो ये बिना नेट से कनेक्टेड होकर पूरी पढ़ाई करता है। जब टेस्ट देने के लिए आता है तब नेट से कनेक्ट करता है बच्चा, ये बिल्कुल डिस्ट्रैक्शन फ्री एनवायरनमेंट पढ़ता है। देखो यार तेईस हजार तीन सौ सोलह, twenty three thousand three one six minute पढ़ चुका है। ये सिर्फ वीडियो वॉचिंग, शीट सॉल्विंग और टेस्ट गिविंग टाइम है, इसमें नोट्स मेकिंग टाइम नहीं होता। तो इसको टू से मल्टीप्लाई करना चाहिए, क्योंकि नोट्स जब बनाते ना तो टाइम जाता है, वो ऐप लॉक नहीं, उसको लॉग नहीं करती क्योंकि वीडियो प्ले नहीं हो रहा होता उस टाइम पर, तो डबल से मल्टीप्लाई कर लो आप इसको, तो 400 घंटे लगभग तो ये हो गया, 400 को दो से मल्टीप्लाई करोगे तो आपके पास में वो लगभग लगभग 800 आवर्स आ जाएंगे, 700 टू 800 आवर्स। तो 800 आवर्स की पढ़ाई तो यार ये सटासठ सटासठ करे जा रहा है, करे जा रहा है, करे जा रहा है। और रिसेंट अभी इसका 10 दिन का डेटा तो आया ही नहीं ढंग से। आपको मजे की बात बताता हूँ, देखो इसका 2 फरवरी तक का डेटा अभी सिंक हुआ है। अब जैसे ये टेस्ट का तो है ना, अब इसके मार्क्स देखना आप यार, देखो पहले एक बार शुरुआत से ग्रेजुअली चलता रहा, चलता रहा, चलता रहा मामला, पढ़ के एक बार, दो बार, तीन बार टेस्ट को दे रहा है, कई बार तो 100 आउट ऑफ 100 फुल में से फुल स्कोर करे हैं। और ये ना अपने मेंटर को रोज व्हाट्सएप पे भेजता भी है बच्चा, यार मैंने आज कितनी पढ़ाई करी, मैंने आज क्या क्या करा। मैं आपको आयुष अग्रवाल का, अगले दिन आयुष अग्रवाल का मेरे पास फोटोज पड़े जो मेरे को वो उसके मेंटर शेयर करते थे कि सर ये बच्चा भी रोज भेजता है, आयुष अग्रवाल जो भी आईआईटी बॉम्बे में है, ये तो भी पढ़ रहा है यार, इसके देखो ये इतने मार्क्स आ रहे हैं। और ऐसे नहीं यार कि फुल आउट ऑफ फुल भी मार्क्स आ रहे हैं टॉपिक वाइज टेस्ट में, बार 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 प्रैक्टिस करके मचा रहा है, ठीक है ना। तो भाई एकदम मतलब यार आग लगाने के लिए आपको पढ़ना होता है बस, बाकी सारी चीजें सिस्टम टेक केयर कर लेता है। अब यार देखो मार्क्स में इंप्रूवमेंट है, ऐसा नहीं कि हमेशा ही अच्छा है, कभी कभार कम भी आए। अभी पूरा मेंस पे फोकस्ड है तो अभी मेन के जो टेस्ट है टॉपिक वाइज टेस्ट वो दे रहा है।
तो यार बस आपको क्या करना है, पढ़ना है, पढ़ना है, पढ़ना है। सर टाइम टेबल हमारा फॉलो नहीं हो पाता, कोई बात नहीं यार, एक दिन नहीं होएगा, दो दिन नहीं होएगा, कुछ परसेंटेज होएगा। अभी 18 घंटे का टाइम टेबल बना रखा है यहाँ पर, उसमें से यार 12-13 घंटे भी चीज़ निकल रही है ना, बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है। आप 14 घंटे का टाइम टेबल बनाओ, बनाओ तो सही, है ना। आप 14 घंटे का टाइम टेबल बनाओ, बनाओ, बिल्कुल बनाओ, ठीक है। तो यार आज इस टाइम टेबल से बच्चे ने भेजा यार उनके मेंटर को, मैंने ले लिया यहाँ पर ये दिखाने के लिए, ताकि यार हर बच्चे को दूसरे से जो भी सीखने को मिले ना वो मिले। सबकी कुछ अच्छाइयाँ होती है, देखो यार आप ग्रैप्स करते जाओ, मिलके मचाएंगे, ठीक है। तो भाई अब टाइम टेबल बनाओ, टाइम टेबल आज से बनाना चालू कर दो। डेली शेड्यूल का एक रात पहले टाइम टेबल बना लिया करो, उसका 60 70 80% भी हो जाए तो it's a great success. Demotivate मत करो खुद को कि यार मेरा नहीं हुआ, है ना। 60-80% भी होना बहुत बड़ी बात है, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, चलिए भाई, ठीक है। तो ये एक डेली शेड्यूल है esaral का। चलिए भाई, तो अब कॉपी पेन और दिमाग लेके आ जाइए। सर दिमाग तो ऑलरेडी है, अरे मतलब एक ठिकाने पर जो अभी उधर डोल रहा था, उधर डोल रहा था, उधर डोल रहा था, अब बस एक जगह पर लेके आ जाइए, क्योंकि अब अपन जो है खटाखट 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 पूरा जो है अपन क्या रिवाइज करने वाले हैं, पूरा थर्मोडायनामिक्स रिवाइज करने वाले हैं, ठीक है, एकदम सटासट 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 रेट से, ठीक है। तो चलिए, हेलो बच्चों, तो भाई आज हम थर्मोडायनेमिक्स पूरा वन शॉट में रिवाइज करेंगे। इसके माइंड मैप्स भी मैं आपके साथ में शेयर कर दूंगा, इनको प्रिंट कराने के लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है, वहां से आप प्रिंट करा सकते हैं। हम ऐसे सारे चैप्टर्स के वन शॉट रिवीजन ला चुके हैं, ठीक है, आपको मिल जाएंगे आपके चैनल पे। और बस थर्मोडायनेमिक्स में एक बात ध्यान रखनी है, इसमें फॉर्मूलेज कुछ हैं बाकी चैप्टर के मुकाबले ज़्यादा हैं, पर डायरेक्ट फॉर्मूले से सीधे सीधे सवाल आते हैं। इसका ब्रेकअप अगर आप JEE में देखोगे तो यार 50% क्वेश्चन एकदम हलवा आते हैं, वो आप देख लेना। 30% क्वेश्चन लगभग इसमें मीडियम आते हैं और 20%, 10 टू 20% इसमें टफ आते हैं, ठीक है ना। और एडवांस का तो एक लेवल है जो मेंटेन होता ही है। NEET की अगर अपन बात करें तो वहां पर 60 टू 70% ईजी आते हैं, 15% मीडियम और 10% के अराउंड टफ आते हैं वहां पर भी, ठीक है। This is very important chapter, छोटा चैप्टर है होने में, लेकिन इससे जो है लगभग लगभग हर एक शिफ्ट की अगर हम बात करें तो एक से दो सवाल इसके आते हैं, तो ये छोड़ने वाला चैप्टर नहीं है, ठीक है। चलिए तो भाई welcome all, I am Saransh Gupta, I am from IIT Bombay, ठीक है ना, और मैं esaral में फिजिक्स पढ़ाता हूँ बच्चों, ठीक है। और आपको फिजिक्स का दीवाना बनाना मेरा सबसे पहला काम है, ठीक है। चलिए तो भाई थर्मोडायनामिक्स, थर्मोडायनामिक्स में यार डेफिनेशन वगैरह पे नहीं जा रहे, थर्मोडायनामिक्स क्या होता है, कैसे होता है, वो सब चीजें ठीक है। आपके पास सीधे हम बिल्कुल जो काम की चीजें ना उसको रिवाइज करेंगे। गैस का वर्क डन कितना होता है विजुअलाइज करना, एक पिस्टन में एक बीकर में गैस भरी हुई है, ठीक है ना, इसका एरिया ए है, प्रेशर पी है, ठीक है। इस प्रेशर के चक्कर में अगर मान लो पिस्टन बाहर आया तो भाई गैस ने सिस्टम के ऊपर वर्क डन करा, ठीक है ना, ये डीएक्स लेंथ बाहर आया तो भाई work done by gas, this is work done by gas, integration PdV होता है, इंटीग्रेशन पीडीवी होता है। छोटा work done P into DV, बड़ा वर्क आगे तक जाएगा तो integration PdV, this is general definition, ये हर जगह एप्लीकेबल होती है, इसी से हम फॉर्मूलेज डिराइव करते जाएंगे। Integration PdV is work done by gas, remember it, integration PdV, ठीक है। चलिए अगर हम ग्राफ देखें अभी P versus V का अगर हम ग्राफ देखें, this is also very important, तो area under PV graph, PV graph का जो ये एरिया है, देखो ये जो एरिया है ये वर्क डन बाय गैस दे देता है, this gives work done by gas, area under PV graph, ठीक है ना, integration PdV, area under PV graph. ध्यान रखना वॉल्यूम एक्सिस पे होना चाहिए ग्राफ का एरिया, वॉल्यूम एक्सिस पे होना चाहिए ग्राफ का एरिया, ठीक है। अब ये पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, जीरो भी हो सकता है, तो बहुत ध्यान से देखेंगे। पॉजिटिव कब होता है? जब वॉल्यूम बढ़ रही होती है। जब वॉल्यूम बढ़ रही होती है, कम वॉल्यूम से ज्यादा वॉल्यूम की तरफ जाते हैं तो work done by gas positive होता है। और अगर ज्यादा वॉल्यूम से कम वॉल्यूम की तरफ जाते हैं, arrows are very important, graph के एरोज बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस केस में देखो work done by gas, environment में जो गैस ने काम किया वो नेगेटिव है क्योंकि वॉल्यूम घट रही है। तो जब वॉल्यूम बढ़े तो वर्क डन पॉजिटिव होता है, गैस ने जो एनवायरमेंट में करा। और अगर वॉल्यूम घटे, ज्यादा से कम वॉल्यूम, एरो उल्टा है, तो नेगेटिव वर्क डन होता है, इसका ध्यान रखेंगे हम। तो वर्क डन नेगेटिव भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है, जीरो भी हो सकता है। जीरो कब होता है सर? जब वॉल्यूम चेंज नहीं होती है तब work done by gas zero होता है। ऑसम, रिवाइज्ड, ठीक है। अब अगर हम बात करें P versus V की, तो भाई अगर A to B चीजें जा रही है, फिर B to C चीजें जा रही है, फिर C to A चीजें जा रही हैं, इसे हम साइक्लिक प्रोसेस बोलते हैं। जहां से चालू होकर एरोस को फॉलो करके वहीं पर खत्म हो जाए, this is called cyclic process, ठीक है। तो मान लो थोड़ा सा डेटा ले लेते हैं, V naught to V naught, three P naught and then this is five P naught, है ना। तो भाई साइक्लिक प्रोसेस में जो वर्क डन होता है, इसको सीधे रिवाइज कर रहे हैं, जो टोटल वर्क डन होता है A to B, B to C, C to A, वो area enclose by this cycle होता है। तो भाई देखो ये साइकिल बना, ये ट्राइंगल बन रहा है इस केस में, तो ये जो एरिया है ये हमें टोटल वर्क डन दे देगा जो साइक्लिक प्रोसेस में होता है। तो एरिया अंडर दिस ट्राइंगल, इसमें जो एरिया है वो हमें total A B C A, A B C A पूरा जो साइकिल बना उसका वर्क दे देगा, उसका वर्क दे देगा। अब सर नेगेटिव पॉजिटिव इसमें कैसे देखते हैं वो भी रिवाइज कर लेते हैं फटाफट से।
ज्यादा वर्क जिसमें हो रहा हो, देखो A to B, B to C, C to A, देखो ए से बी में जाने में, <clears throat> ए से बी में जाने में ज्यादा वर्क हो रहा था, देखो ये वाला वर्क भी हो रहा था। सी टू ए जाने में वॉल्यूम घट रही थी, कम नेगेटिव वर्क हो रहा था, नेगेटिव कम है, ए टू बी में ज्यादा पॉजिटिव है। कई लोग रटा देते हैं कि यार अगर ये क्लॉकवाइज हो एरोज तो भाई पॉजिटिव होगा, अगर ये क्लॉकवाइज हो एरोज तो पॉजिटिव होगा, एंटी क्लॉकवाइज हो नेगेटिव होगा, लेकिन यार वो याद नहीं रहता क्योंकि जनरली हम एंटी क्लॉकवाइज को पॉजिटिव लेते हैं, इसलिए मैं रटाता नहीं हूं। लॉजिक से सोचो, ए टू बी में ज्यादा वर्क डन हो रहा था जो कि पॉजिटिव था, क्योंकि ए से बी वॉल्यूम बढ़ रही थी, तो ए टू बी में जो वर्क डन है वो डिटरमाइन कर रहा है कि पॉजिटिव होगा कि नेगेटिव होगा, इसलिए ये वर्क डन यहां पर पॉजिटिव होगा, work done will be positive, work done by gas will be positive. और जो मैग्नीट्यूड होगा वो इसका एरिया होगा, half base into height, half base into height, वो इस ट्राइंगल का एरिया होगा। तो जो भी साइकिल बने उसके अंडर का एरिया हमें एरिया अंडर the curve देता है, वर्क डन बाय गैस देता है। ठीक है, चलिए भाई बहुत बढ़िया। नाउ इंटरनल एनर्जी क्या होती है गैस की? U is equal to F by two N R T, K T G में रिवाइज करी थी, F by two N R T. F क्या होता है? डिग्री ऑफ फ्रीडम, पता है हमको, ये केटीजी में रिवाइज कर चुके हैं हम ये। तो डेल्टा यू कितना होएगा, चेंज इन इंटरनल एनर्जी कितना होगा, F by two N R delta T. Temperature change होता है तो इंटरनल एनर्जी चेंज होती है, वो टेम्परेचर पे डिपेंड करती है। F by two N R delta T, F by two N R delta T. अगर हम इसको पी वी में लिखें तो ये क्या लिखा हुआ है यहां पर, ये लिखा हुआ है F by two N R T final minus T initial, N R T final minus T initial, N R T final is P final V final, ideal gas equation लगा दी। N R T initial is P final P initial V initial. देखो N R T P V, N R T P V, तो पी वी के टर्म्स में भी हमें इंटरनल एनर्जी लिखनी आनी चाहिए। थोड़ा सा विजुअलाइज करते हैं इसको अपन। गैस के मॉलिक्यूल्स मान लो बीकर में भरे हुए हैं, ये विजुअलाइजेशन मैंने esaral ऐप से लिया है, ठीक है ना। और देखो ये मॉलिक्यूल्स ऐसे घूम रहे होते हैं एक्चुअली में, टेम्परेचर के कारण से इनमें ये इंटरनल एनर्जी होती है। टेम्परेचर बढ़ाओगे ना, इनमें आग लगा दी तो ये और तेजी से होने लग जाएंगे। वो इंटरनल एनर्जी का measure F by two N R T changes F by two N R delta T, F by two P final V final minus P initial V initial. ये याद रखने हैं दोनों फॉर्मूले, डिराइव करने का टाइम नहीं होता है वहां पर एग्जाम में, ठीक है। तो F by two P final V final minus P initial V initial, awesome, मजा आ गया। F by two N R delta T, ठीक है। चलिए सर रिवाइज हो गया यहां से हमको ये चीज। तो अब अगर अपन बात करें भाई first law of thermodynamics, first law of thermodynamics क्या कहता है? Delta Q is equal to delta U plus W. इसकी बात अपन आगे चल के करेंगे, पहले साइंस रिवाइज अपन कर लेते हैं। देखो जो फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स होता है भाई, चलो पहले उसको रिवाइज करवा देता हूं आपको। जो फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स होता है भाई, दिस इज, यहां पर ही लिख लेते हैं first law of thermodynamics, first law of thermodynamics, this is, ठीक है। तो भाई फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स क्या कहता है? Delta Q is equal to delta U plus W. जो हमने गैस को हीट सप्लाई करी, ये यहां पर कंटेनर पड़ा था, उसके अंदर गैस पड़ी थी, हमने यहां से लगा दी भाई साहब आग, ठीक है, तो हीट सप्लाई कर दी, यहां से हमने इसको दे दी डेल्टा क्यू। अगर मान लो ये पिस्टन होता तो ये सिस्टम पे वर्क डन भी कर सकता था और खुद अपनी इंटरनल एनर्जी भी बढ़ा सकता था। तो देखो इसको अगर आपको समझना है, रिवीजन चल रहा है ये दो, लेकिन इसको समझना है आपको, मान लो कुछ पैसे मिले, आप उससे दो काम कर सकते हो, आप खर्च भी कर सकते हो और अपनी सेविंग भी बढ़ा सकते हो, इंटरनल सेविंग भी बढ़ा सकते हो। तो जो आपको पैसे मिले, इंटरनल एनर्जी खुद की सेविंग बढ़ा ली या आपने खर्च कर दिए, ठीक है। तो गैस को जो हीट मिली उससे वो दो काम कर सकती है, अपनी इंटरनल एनर्जी बढ़ा सकती है खुद की, या फिर सराउंडिंग पे वर्क कर सकती है, या दोनों का मिक्स भी कर सकती है। उससे डिटरमाइन होंगे आगे के प्रोसेस। नाउ साइंस बहुत इंपॉर्टेंट है। डेल्टा क्यू क्या होता है? हीट सप्लाई टू गैस, जो गैस को हीट सप्लाई हुई, ठीक है। अगर हीट सप्लाई हमने करी तो डेल्टा क्यू का साइन पॉजिटिव होता है, अगर हमने हीट दी तो डेल्टा क्यू का साइन पॉजिटिव होता है, अगर हमने हीट ली, गैस से हीट निकाल ली, तो डेल्टा क्यू का साइन नेगेटिव होता है। Delta U change in internal energy, अगर यू बढ़ी तो डेल्टा यू पॉजिटिव, अगर यू घटी तो delta U negative, simple. W work done by gas, अब ये फिजिक्स और केमिस्ट्री में अलग अलग तरह से होता है। केमिस्ट्री में वर्क डन ऑन गैस होता है, फिजिक्स में वर्क डन बाय गैस होता है। तो केमिस्ट्री और फिजिक्स में इसका साइन जो है बहुत ध्यान से रखना, ठीक है। तो अगर वर्क डन बाय गैस हो रहा है, मतलब वॉल्यूम बढ़ रही है, गैस वर्क कर रही है, तो W पॉजिटिव होगा। अगर वॉल्यूम घट रही है, वॉल्यूम घट रही है, गैस के ऊपर वर्क होगा, तो W हमारे केस में नेगेटिव होगा, ठीक है। इसका ध्यान रखना, मैं इसलिए रिवाइज करा रहा हूं, these are very important, sign बहुत मैटर करता है, ठीक है। चलिए सर रिवाइज हो गया। Delta Q is equal to delta U plus W, first law of thermodynamics याद रखना है। जो हमने पैसे दिए गैस को, हीट सप्लाई करी, उसके दो काम कर सकती है, इंटरनल एनर्जी बढ़ा सकती है या फिर वर्क डन कर सकती है। Revise sir, very good, awesome, काफी तेजी से अपन रिवीजन कर रहे हैं। अब देखो इस पे डायरेक्ट क्वेश्चन आए हैं, अगर हम गैस को इनिशियल से फाइनल स्टेज तक लेके जाएं, ये गैस की स्टेट कहलाती है, है ना। इनिशियल से फाइनल स्टेज तक लेके गए, तीन रस्तों से हम लेके गए उसको। डायरेक्ट क्वेश्चन आए इससे बच्चों, ध्यान से रिवाइज करना। एक वन रास्ते से, एक टू रास्ते से, एक थ्री रास्ते से। तो भाई अब इसकी इंटरनल एनर्जी चेंज हुई, इसको हमने हीट सप्लाई करी और गैस ने कुछ वर्क किया, ठीक है। तो अब देखो जो तीन वेरिएबल है हमारी जिंदगी में थर्मोडायनेमिक्स के, क्यू, डब्ल्यू, यू, उसमें से अगर हम बात करें तो देखो वन में वर्क डन सबसे ज्यादा हुआ है, क्योंकि वन सबसे ज्यादा एरिया, वन सबसे ज्यादा area P versus V graph का वन का एरिया सबसे ज्यादा है, तो फर्स्ट वाले केस में वर्क डन सबसे ज्यादा हुआ है। तीनों केसेस में वॉल्यूम बढ़ रही है, वी इनिशियल से वी फाइनल, पर वर्क डन रास्ते पे डिपेंड कर रहा है। देखो फर्स्ट वाले का एरिया इतना ज्यादा है, सेकंड वाले का एरिया तो इतना सही है, अगर हम बात करें थर्ड वाले का तो इतना सही एरिया है, ठीक है। तो भाई work done one is greater than work done two is greater than work done three. Direct questions आते हैं, समझ में आना चाहिए ये चीज। वन का एरिया सबसे ज्यादा तो work done one, work done two से ज्यादा, फिर वर्क डन थ्री से ज्यादा। अगर हम यू की बात करें, डेल्टा यू की बात करें तो डेल्टा यू तो टेम्परेचर पे डिपेंड करता है, ठीक है ना, डेल्टा यू टेम्परेचर पे डिपेंड करता है। मैं किसी भी रास्ते से जाऊं, टी इनिशियल और टी फाइनल पे पहुंच रहा हूं, तो डेल्टा यू बराबर होगी, चेंज इन इंटरनल एनर्जी बराबर होगी पहले रास्ते में, दूसरे रास्ते में, और ये तीसरे रास्ते में ही बराबर होगी क्योंकि इनिशियल और फाइनल टेम्परेचर बिल्कुल बराबर है। तो टेम्परेचर अगर बराबर है इनिशियल और फाइनल स्टेट के, तो किसी भी रास्ते से ले जाओ you same होगी। तो यू रास्ते पे डिपेंड नहीं करती, डब्ल्यू रास्ते पे डिपेंड करता है। वर्क डन पाथ पे डिपेंड करता है, ये पाथ वेरिएबल है। यू सिर्फ स्टेट पे डिपेंड करता है, इनिशियल और फाइनल कंडीशन क्या थी, तो you state variable कहलाता है। अब डेल्टा क्यू जो है दोनों का सम है, डेल्टा क्यू दोनों का सम है, ये चीज सेम है, ये चीज ज्यादा है, तो डेल्टा क्यू भी ज्यादा होगी, डेल्टा क्यू भी ज्यादा होगी। इस पर डायरेक्ट सवाल आया था चार नंबर का 2021 में कि बताओ तीनों में से कौन से दो पाथ फंक्शंस हैं, तो डब्ल्यू और डेल्टा क्यू पाथ फंक्शंस हैं, क्योंकि डेल्टा क्यू भी रास्ते पे डिपेंड कर रही है और डब्ल्यू भी रास्ते पे डिपेंड कर रहा है, डेल्टा यू रास्ते पे डिपेंड नहीं करती है। इसलिए हम बोलते हैं कि भाई डेल्टा यू जो है स्टेट वेरिएबल है, स्टेट वेरिएबल है, ये रास्ते पे डिपेंड नहीं करता, सिर्फ इनिशियल और फाइनल स्टेट पे डिपेंड करता है। और जो डेल्टा क्यू और डब्ल्यू है वो पाथ वेरिएबल्स हैं, ट्रांसफर वेरिएबल्स भी इसको आप बोल सकते हो, क्योंकि इनकी वैल्यू इनिशियल और फाइनल स्टेज पे डिपेंड करती है, ठीक है। चलिए सर समझ में आ गया ये पार्ट तो। नाउ अगर हम एक साइक्लिक प्रोसेस लें, अब ये जो सवाल है अपने नोट्स का सवाल है, ये भी एज इट इज सवाल आ चुका है। हमने A to B, B to C, C to D और डी टू ए, ये चार प्रोसेस का साइक्लिक प्रोसेस ले लिया।
तो देखो ये जो चार प्रोसेस का हमने साइक्लिक प्रोसेस लिया है, इसमें काफी सारी चीजें आप कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है ना। यहां से यहां, यहां से यहां, यहां से यहां, यहां से यहां, ये पूरा इसमें सारी चीजें कैलकुलेट हमने पूरे लेक्चर में जो ऐप पे मिलते हैं, डाउनलोड कर सकते हो ऐप आप, उसमें कराई हुई है यहाँ पर, ठीक है ना। यहाँ पर जो हम चीज सीखना है, डेल्टा यू नेट जीरो होती है, तो साइक्लिक प्रोसेस में डेल्टा यू जीरो होती है, क्योंकि ए से चालू करके ए पर ही पहुंच गया, टेम्परेचर तो बदला ही नहीं, टेम्परेचर तो बदला ही नहीं, तो डेल्टा यू तो सिर्फ एंड और शुरू के टेम्परेचर पे डिपेंड करती है। अब एंड और शुरू का टेम्परेचर तो सेम ही था, तो किसी भी साइक्लिक प्रोसेस में वेरी इंपॉर्टेंट चीज डेल्टा यू नेट जीरो होती है, नेट डेल्टा यू जीरो होती है। Delta Q is equal to W होता है, क्योंकि इस केस में डेल्टा यू जीरो है तो हीट सप्लाइड वर्क डन के बराबर होती है, जो कि एरिया अंडर पीवी साइकिल होती है। तो ये एरिया हो जाएगा, वो ये एरिया हो जाएगा पूरा का पूरा जो रेक्टेंगल स्क्वायर जो भी बोल लो उसके अंडर का एरिया है। और जो ऊपर वाला प्रोसेस है उसमें वर्क डन ज्यादा हो रहा है और वो पॉजिटिव हो रहा है, तो नेट वर्क डन पॉजिटिव होगा, क्लॉकवाइज घूम रहा है पॉजिटिव होगा, ठीक है भाई। अब इसमें जो एक चीज हमको समझनी है वो ये है कि इस साइक्लिक प्रोसेस की एफिशिएंसी कैसे डिफाइन होती है। इस पे एक बार क्वेश्चन आ चुका है। साइक्लिक प्रोसेस की एफिशिएंसी डिफाइन होती है net work done by gas divided by total heat supplied to gas. वापस से रिवाइज करेंगे, net work done divide by heat supplied. Sir ये तो वन होना चाहिए ना, बच्चों का कंफ्यूजन होता है, सर ये तो वन होना चाहिए ना, देखो दोनों बराबर हैं। नहीं, डेफिनेशन में गिवन है एफिशिएंसी, एफिशिएंसी जो गिवन है डेफिनेशन में वो गिवन है W upon Q supplied only, मतलब जो पॉजिटिव पॉजिटिव हैं, पॉजिटिव ओनली सिर्फ उनको जोड़ो, एफिशिएंसी में नेगेटिव वालों को मत जोड़ो। तो अगर हम इसकी बात करें तो देखो यहां पर से हीट इन हो रही है, क्यू इन हो रही है यहां पर से, या Q in that is in, है ना। यहां पर से वॉल्यूम बढ़ रही है, यहां पर भी क्यू इन हो रही है। सर ये आप डायरेक्ट कैसे बता रहे हैं, मेरे को पता है क्योंकि, ठीक है ना। यहां से जस्ट मैं आपको इन्फॉर्मेशन की तरह से बता रहा हूं, यहां पर से क्यू आउट हो रही है और यहां पर से भी क्यू आउट हो रही है, तो हम सिर्फ इन दोनों का सम लेंगे।
इन दोनों का सम लेंगे यहाँ पर, तो एफिशिएंसी हमेशा वन से कम आती है, एफिशिएंसी हमेशा वन से कम आती है, क्योंकि हम सिर्फ हीट सप्लाइड लेते हैं, ये ध्यान रखना रिवीजन में बहुत इंपॉर्टेंट है, सिर्फ हम हीट सप्लाइड लेते हैं जब भी एफिशिएंसी निकालते हैं, net work done upon heat supplied, ठीक है ना। इसका रीजन क्या है वो यार यहाँ पर स्किप कर रहे हैं, वो मेन लेक्चर में इसका लॉजिकल रीजन होता है ऐसा क्यों लेते हैं, पर यहाँ पर रिवाइज कर रहे हैं अपन, डब्ल्यू अपॉन क्यू सप्लाई, ठीक है, ये वन से कम होती है, ठीक। चलिए भाई बहुत बढ़िया। अब जरा अगर अपन देखें मोलर हीट कैपेसिटी क्या होती है, मोलर हीट कैपेसिटी क्या होती है, तो यार पर मोल को हीट करने में जितनी हीट लगे पर यूनिट टेम्परेचर से उसको सी बोलते हैं। तो C delta Q by N delta T, जहां पर एन जो है वो नंबर ऑफ मोल्स है, एन नंबर ऑफ मोल्स है, तो delta Q is N C delta T. तो किसी भी प्रोसेस की जो सी होती है delta Q is equal to N C delta T, तो C is equal to delta Q by N delta T. C देखो डेल्टा क्यू प्रोसेस पे डिपेंड करती है, हम किस रास्ते से गैस को लेके गए, देखा था अभी अपन ने, पाथ पे डिपेंड करती है डेल्टा क्यू, तो सी भी पाथ पे डिपेंड करती है, प्रोसेस पे डिपेंड करती है। C also depends on process, C भी जो है पूरे प्रोसेस पे डिपेंड करती है, ध्यान रखना। चलिए भाई, तो delta Q is equal to N C delta T, formula याद रखना है, एन सी डेल्टा टी, कभी सी वी आएगा, कभी सी पी आएगा, कभी सी आएगा, वो सब प्रोसेस पे डिपेंड करता है। तो delta Q is N C delta T. Awesome, बहुत बढ़िया, मजा आ गया सर, यहां तक सब कुछ याद है। एक बार फटाफट से समराइज कर लेते हैं। Delta Q is equal to delta U plus W, first law of thermodynamics, delta U change in internal energy, F by two N R delta T, F by two P final V final minus V final P, P initial V initial, ठीक है ना। चलिए भाई बहुत बढ़िया। नाउ देखो यार ये रिवीजन वीडियोस हैं, पूरे लेक्चर अगर आपको देखना है एनिमेशन वाले तो आप esaral ऐप डाउनलोड कर लेना। Just this is for information, आपको वहां पर जो है पूरा सिस्टम मिल जाएगा esaral ऐप में, test, practice lectures, demo lectures, demo practice, demo test, सब कुछ वहां पर मिल जाएगा आपको। एन के गुप्ता सर ने मैथ्स पढ़ाई है जो कि आईआईटी कानपुर से हैं, जो बच्चे नए हैं उनके लिए इन्फॉर्मेशन है, वैसे तो सारे बच्चे जानते ही हैं यार, ठीक है। मैं वहाँ पर फिजिक्स पढ़ाता हूँ, I am from IIT Bombay. Prateek sir IIT Bombay से हैं जो केमिस्ट्री पढ़ाते हैं। बायोलॉजी के Anshuman sir all India rank 196, MBBS doctor हैं ये, मतलब इंडिया की बेस्ट फैकल्टीज ये आपको जैसे बायो पढ़ाते हैं। डॉक्टर खुशिका मैम आपको बायो पढ़ाती हैं। इंडिया के मोस्ट विजुअलाइजेशन लेक्चर्स हैं, टेंशन मत लेना, मोहब्बत हो जाएगी, गारंटी है, कोई सा भी चैप्टर उठा के पढ़ लेना, गारंटी है। आप ऐप डाउनलोड कर लो, प्ले स्टोर पर मिल जाएगी, कुछ लेक्चर्स आप देख सकते हो। लेक्चर देख के जो जो टॉपिक आपके वीक है उसको आप स्ट्रॉन्ग करके देखो, पूरे एनिमेशन वाले लेक्चर्स मिलेंगे आप।
ठीक है। चलिए, आपको पर्सनलाइज टाइम टेबल मिलता है जो बच्चे कोर्स में आते हैं, फोर लेयर पर्सनलाइज मेंटरशिप और डाउट सॉल्विंग मिलती है, ठीक है। चलिए, और ये सारी चीजें मतलब ए I R one लाने के लिए जो भी जरूरी है ना सब मिल जाएगा, टेंशन मत लेना, ठीक है। Sheets, test, study material, every damn thing, ठीक है। चलिए, तो भाई ये सब esaral ऐप डाउनलोड कर लेना प्ले स्टोर पे जाकर। नाउ अब जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है थर्मोडायनामिक प्रोसेसेस, वो हम रिवाइज करते हैं। हम यार पांच प्रोसेसेस पढ़ेंगे, पांच प्रोसेसेस हम रिवाइज करेंगे, पांचों प्रोसेस से क्वेश्चंस आते हैं और उन प्रोसेसेस में कुछ स्टैंडर्ड चीज देखेंगे। तो मैंने आपके लिए इसमें क्या कर रखा है, हर एक पेज पे एक प्रोसेस की सारी चीजें लिख दी है, वो आपको एक जगह मिल जाएगी और रिवीजन करने में बहुत आसानी हो जाएगी अपने लिए। सबसे पहला प्रोसेस अपन पढ़ते हैं आइसोकोरिक प्रोसेस। आइसोकोरिक, इसका मतलब मैं आपको बताता हूं, नाम आपको कैसे याद रखना है। आइसो का मतलब होता है सेम, आइसो का मतलब होता है सेम, कोरिक का मतलब आप मान लो वॉल्यूम। इसका मतलब जो प्रोसेस में वॉल्यूम सेम हो, वॉल्यूम कांस्टेंट हो, उसे आइसोकोरिक प्रोसेस बोला जाता है। मतलब volume constant, V constant, V change नहीं हो रही है प्रोसेस की। ये कब होता है? जब ढक्कन लगा दिया, ना वॉल्यूम बढ़ सकती है ना घट सकती है, पिस्टन फिक्स कर दिया तो आइसोकोरिक प्रोसेस होता है। उसका ग्राफ देखो, P versus V का graph, straight line, volume constant, pressure बढ़ता जा रहा है, घट भी सकता है, ठीक है। टेम्परेचर वर्सेस वॉल्यूम देखें तो वो भी कुछ ऐसा ही ग्राफ आएगा, वॉल्यूम कांस्टेंट, वॉल्यूम कांस्टेंट मतलब W gas equal to zero, work done by gas zero होता है इस प्रोसेस में। W gas equal to zero, V equal to constant, W gas zero, ध्यान रखना। आइसोकोरिक जब भी मिल जाए, ओ my god, W gas zero, W gas zero, gas ने वर्क डन जीरो किया, ठीक है। टेम्परेचर वर्सेस वॉल्यूम का ग्राफ, वॉल्यूम कांस्टेंट, टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है, ठीक है। P वर्सेस T का ग्राफ कोई पूछ ले, देखो PV is equal to NRT अगर आप लगाओगे, भाई PV is equal to NRT अगर आप लगाओगे यहाँ पर PV is equal to NRT, तो जो प्रेशर वर्सेस टाइम का ग्राफ आएगा इसमें आप V को नीचे ले जाओ, V तो कांस्टेंट है, ठीक है, V को जब आप नीचे ले जाओगे तो V तो कांस्टेंट है भाई साहब, ठीक है, ये स्लोप हो जाएगी, ये स्लोप हो जाएगी, तो P is equal to NR by V into T, ये स्लोप हो जाएगी इसकी। P versus T का ग्राफ स्ट्रेट लाइन आता है, रिमेंबर दिस, स्ट्रेट लाइन आता है P versus T का ग्राफ। देखो delta Q is equal to F N F by two R delta T, इसमें जो डेल्टा Q होती है, इस प्रोसेस में जो डेल्टा Q होती है वो होती है N F by two R delta T. Constant, देखो वर्क डन जीरो है तो डेल्टा यू कितना होगा? डेल्टा यू तो हमेशा फिक्स ही है, F by two N R delta T. और इस प्रोसेस में क्योंकि वर्क डन जीरो है, ये दोनों बराबर होंगे, तो जो Q है वो कितना हो गया? देखो जो Q है वो कितना हो गया, N F by two R delta T. इस ये होती है CV। तो इस प्रोसेस की आपको पता है, रिवाइज ही कर रहे हैं, तो इस प्रोसेस की जो C होती है उसे CV बोलते हैं, that is F by two R, F degree of freedom, F by two R, F is degree of freedom, ठीक है, F by two R, F is degree of freedom. समझ गए सर? समझ गए ये बात तो पूरी, ठीक है। तो डेल्टा क्यू को हम लिख सकते हैं N C V delta T, N C V delta T. Delta Q को हम लिख सकते हैं N C V delta T. C V कितनी होती है? F by two R, F by two R, ये याद रखना, ठीक है। Molar heat capacity at constant volume, इसको इंग्लिश में बोलते हैं molar heat capacity at constant volume, पता है सर ये तो। बल्क मॉडुलस कितना होता है इस प्रोसेस का? फटाफट से सारी चीजें एक साथ रिवाइज कर लो। देखो बल्क मॉडुलस कितना होता है सर? बल्क मॉडुलस की डेफिनेशन लास्ट से पढ़ी थी, minus delta P by delta V by V. Change in volume तो हो ही नहीं रही, डिनोमिनेटर में जीरो आ रहा है, तो bulk modulus not defined, bulk modulus not defined क्योंकि वॉल्यूम कांस्टेंट है, वॉल्यूम कांस्टेंट है तो डेल्टा we zero है, bulk modulus not defined, bulk modulus not defined. तो आइसोकोरिक को क्विकली समराइज करते हैं, volume constant, work done by gas zero, delta equal to delta Q, F by two N R delta T, N C V delta T, C V F by two R. Awesome, मजा आ गया। चलिए सेकंड प्रोसेस आइसोबारिक प्रोसेस, ये थोड़ा सा यहां पर गलत हो गया है, ये यहां पर आएगा आइसोबारिक प्रोसेस, सेम चीज रिपीट हो गई है, ठीक है, कोई बात नहीं। आइसोबारिक प्रोसेस, इसका मतलब क्या होता है? Pressure equal to constant, pressure equal to constant है। देखो प्रेशर कांस्टेंट है, वॉल्यूम बढ़ती जा रही है। इसको याद रखने की ट्रिक बताता हूं आपको, बच्चे भूल जाते हैं आइसोबार मतलब क्या होता है। ट्रिक देखो, अभी रिसेंटली क्वेश्चन आया था आइसोबारिक प्रोसेस मतलब क्या होता है। देखो आइसो मतलब सेम, बार का मतलब क्या होता है सर? बार का मतलब तो सर वो होता है, अरे बार वो वाला बार नहीं नालायकों, बार किसका यूनिट होता है? प्रेशर का यूनिट होता है। देखो बार प्रेशर का यूनिट होता है बार। इसका मतलब ये हो गया कि आइसोबार मतलब सेम प्रेशर, प्रेशर कांस्टेंट है, प्रेशर कांस्टेंट है। तो P वर्सेस V का डायग्राम देखो ये आ रहा है। तो वर्क डन बाय गैस कितना होगा? N R delta T, pressure constant है तो work done by gas N R delta T होता है। सर ये कैसे होता है, इसका डेरिवेशन बता दीजिए। वर्क डन बाय गैस कैसे होता है? देखो integration P D V, integration P D V, P बाहर आ जाएगा, P बाहर आ जाएगा तो P delta V, work done by gas जो हो जाएगा P delta V, मतलब P V final minus V initial, P V final minus V initial, और P V final N R T final minus N R T initial, तो ये कितना हो जाएगा N R T final minus T initial, ठीक है। तो work done by gas P delta V. Sir revision मजा आ गया एकदम, फटाफट तरीके से सब याद आता जा रहा है, रिवाइज होता जा रहा है। P delta V, V final minus V initial, N R delta T, T final minus T initial. देखो मेरे साथ साथ आप सारी चीजें याद रख करते जाओ, ठीक है ना, ताकि बाद में वापस रिवीजन की जरूरत ही नहीं पड़े, ठीक है। P V final minus V initial work done by gas होता है, ठीक है। हम और डायग्राम देखें, टीवी का ग्राफ देखें, प्रेशर नहीं है, ये स्ट्रेट लाइन होगा, ये समझ में आ गया सर। जैसे पहले आइसोकोरिक में था वैसे आइसोबारिक में टीवी का ग्राफ हो गया, ये स्ट्रेट लाइन। तो ग्राफ बनाते टाइम हमेशा आप जो है आइडियल गैस इक्वेशन लिख लेना, PV is equal to NRT, और उससे ग्राफ बन जाएगा, राइट। डेल्टा क्यू कितनी होती है सर इसमें? इसमें डेल्टा क्यू होती है N C P delta T, N C P delta T. CP कितनी आती है? F by two R plus R. Derivation skip कर रहे हैं, रिवीजन वीडियो है। F by two R plus R, तो डेल्टा क्यू इसमें होता है N C P delta T. CP होती है F by two R plus R, F by two R plus R, ठीक है। This is CP, CP molar heat capacity at constant pressure, F by two R plus R. CV कितनी थी? एफ बाई टू आर, उसमें आर जोड़ दिया तो बन गई सीपी, ठीक है। बल्क मॉडुलस इस प्रोसेस का कितना होगा, ये भी क्वेश्चन में आ जाता है। डेल्टा पी, प्रेशर तो चेंज हो ही नहीं रहा, तो बल्क मॉडुलस प्रेशर कांस्टेंट है तो बल्क मॉडुलस जीरो हो जाता है, बल्क मॉडुलस जीरो हो जाता है। साथ के साथ में याद करते चलो, बल्क मॉडुलस जीरो हो जाता है क्योंकि प्रेशर कांस्टेंट है, डेल्टा पी जीरो है, डेल्टा पी जीरो है, तो बल्क मॉडुलस भी जीरो हो जाता है। दिस इज इंपॉर्टेंट, पूछ लिया जाता है। Bulk modulus is zero because pressure constant, bulk modulus is zero. Isobaric, bar मतलब प्रेशर, प्रेशर कांस्टेंट, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो इसको याद रखने की ट्रिक क्या थी? तो ट्रिक वाज बार मतलब प्रेशर, बार मतलब प्रेशर, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, ठीक है। नाउ आइसोथर्मल प्रोसेस, अब इसका भी आप बता सकते हैं इसको, तो आप आइसो मतलब सेम, ठीक है, आइसो का मतलब हो गया सेम और थर्मल का मतलब हो गया टेम्परेचर। थर्मल मतलब हीट, हीट मतलब टेम्परेचर, इस तरह से याद रखना। देखो इसको temperature, so this is temperature मतलब सेम टेम्परेचर, मतलब temperature constant, temperature constant, T constant, ठीक है। तो भाई टी कांस्टेंट का मतलब हो गया T constant, T constant, T constant मतलब PV equal to constant, because PV is equal to nRT, तो टी कांस्टेंट तो PV constant, P proportional to one by V. इसमें पीवी का ग्राफ ऐसा होता है, P वर्सेस V का ग्राफ रेक्टेंगुलर हाइपरबोला होता है, P वर्सेस V का ग्राफ रेक्टेंगुलर हाइपरबोला होता है, P proportional to one by V. Awesome sir, मजा आ गया, रिवाइज हो गया, ठीक है। चलिए टेम्परेचर कांस्टेंट, बहुत बढ़िया, PV equal to constant, revise हो गया ये चीज तो। P one V one equal to P two V two, जब भी आइसोथर्मल प्रोसेस आ जाए आप इक्वेशन लगा दें P one V one equal to P two V two, क्योंकि टेम्परेचर कांस्टेंट है तो P one V one equal to P two V two हर पॉइंट के लिए होल्ड करता है ये P one V one equal to P two V two. चलिए सर बहुत बढ़िया। डब्ल्यू गैस कितना होता है इसमें, N R T L N V final by V initial. ये डेरिवेशन स्किप करा है हमने, सिर्फ फॉर्मूला रिवाइज कर रहे हैं। इसमें एल एन का टर्म आ जाता है, log to the base E, V final by V initial, N R T, T constant है, L N V final by V initial, integration से करके करेंगे, एक लाइन का डेरिवेशन है, बट वो स्किप करा है because this is fast revision lecture. N R T L N V final by V initial, N R T L N V final by V initial. Isothermal में वर्क डन में एल एन का टर्म आता है, ठीक है, रिवाइज्ड, बहुत बढ़िया। टेम्परेचर कांस्टेंट है, डेल्टा टी जीरो है, तो भाई जो सी है इसकी सी डिफाइन नहीं होती है, इस प्रोसेस की सी डिफाइन नहीं होती है भाई, टेम्परेचर ही नहीं बढ़ रहा, डेल्टा टी जीरो है, तो इस प्रोसेस की सी डिफाइन नहीं होती है, ठीक है। C of this process is not defined, right. मजा आ गया सर। देखो वापस से एक बार अपन अगर रिवाइज करें तो आइसोकोरिक वॉल्यूम वाले की C, CV F by two R, isobaric की CP F by two R plus R, इसकी नॉट डिफाइंड, इसकी नॉट डिफाइंड, ठीक है। अब एक इंपॉर्टेंट पार्ट इसमें जो है बल्क मॉडुलस, जो नेक्स्ट स्लाइड में अपन पढ़ेंगे, उससे पहले एक चीज देख लेते हैं। दो आइसोथर्मल की कर्व इंटरसेक्ट नहीं कर सकती, कभी भी दो आइसोथर्मल की कर्व इंटरसेक्ट नहीं कर सकती, ऐसा यूँ काट के नहीं जा सकती है, ध्यान रखना। सेम टेम्परेचर की दो कर्व नहीं हो सकती है, ठीक है, ये ध्यान रखना। वैसे आजकल इस पे क्वेश्चन नहीं आते हैं, बस कंप्लीटनेस के लिए रिवाइज कर रहे हैं इसको अपन। अब इसमें जो एक चीज आपको देखनी है, इसकी जो स्लोप होती है, ये कई बार पूछ लेते हैं। अगर मैं पीवी कर्व की स्लोप देखूँ at a point P naught V naught पे प्रेशर पी नॉट है और वॉल्यूम वी नॉट है, तो अगर मैं यहाँ पर पी नॉट वी नॉट पे अगर हम कर्व देखें स्लोप उसकी, तो स्लोप आ जाती है, डेरिवेशन मैंने करा दिया यहाँ पर, उसका मतलब नहीं है, dP by dV minus P by V, minus P by V इस कर्व की स्लोप होती है।
Minus P by V, वैसे रेयर काम आता है, इसका एप्लीकेशन बता दूंगा आगे कहाँ काम आता है, इसलिए पूरा पढ़ा रहा हूं। Slope minus P by V होती है minus P naught by V naught. अभी के अभी सारा रिवाइज, ठीक है, माइनस पी बाई वी, तो जो भी प्रेशर होगा, माइनस साइन आपको दिख ही रहा है क्योंकि स्लोप नेगेटिव है, फिसल पट्टी पीछे की तरफ झुकी हुई है, तो minus P naught by V naught, minus P naught by V naught, जो भी प्रेशर बाय वॉल्यूम होगा, minus P by V, minus P by V. तो dP by dV is minus P by V, इस पे भी क्वेश्चन आ चुका है, याद होना चाहिए। Slope is minus P by V. Derivation अगर आप भूल जाओ तो डेरिवेशन कर लेना, PV equal to constant को डिफरेंशिएट कर देना, माइनस पी बाई वी। इसका जो बल्क मॉडुलस होता है, देखो अब वो कितना होता है, वो पी के बराबर आ जाता है, प्रेशर के बराबर आ जाता है, क्योंकि dP by dV minus P by V था, वी से we cut जाएगा और माइनस से माइनस कट जाएगा तो प्रेशर के बराबर हो जाएगा। तो ध्यान रखना, इसमें जो बल्क मॉडुलस होता है वो पी के बराबर होता है। किसी एलकेजी क्लास के बच्चे को बताओगे वो बोलेगा बी और पी बराबर है, वो बोलेगा नहीं है, क्या है ये, इंग्लिश भी नहीं आती ढंग से। अरे भैया, बल्क मॉडुलस आइसोथर्मल में प्रेशर के बराबर हो जाता है, बल्क मॉडुलस आइसोथर्मल में प्रेशर के बराबर हो जाता है। डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, याद होना चाहिए, डिराइव करने में टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। बल्क मॉडुलस प्रेशर के बराबर हो जाता है आइसोथर्मल प्रोसेस में, आइसोथर्मल प्रोसेस में बल्क मॉडुलस प्रेशर के बराबर हो जाता है। एडियाबैटिक और इन सब में एक ट्रिक बता दूंगा याद करने की, उससे इस उस ट्रिक से ये भी याद हो जाएगा, उस ट्रिक से ये भी याद हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब अपन रिवाइज करते हैं एडियाबैटिक प्रोसेस। एडियाबैटिक प्रोसेस इसमें क्या होता है, एडियाबैटिक प्रोसेस में हीट का लेन देन नहीं होता है। dQ equal to zero मतलब डेल्टा क्यू जीरो। अगर किसी सिस्टम को इंसुलेट कर दिया, किसी सिस्टम को हमने इंसुलेट कर दिया तो भाई ना हीट का लेन होगा ना then होगा, ना हीट अंदर आएगी ना बाहर आएगी। तो इसमें गाना गाना चाहिए, अंदर से कोई बाहर ना जा सके, बाहर से कोई अंदर ना आ सके। सोचो कभी ऐसा हो तो क्या हो, एडियाबैटिक प्रोसेस हो, हीट के लिए बात कर रहे हैं अपन ये। तो डेल्टा क्यू जीरो होता है। वाह सर कितना सुंदर प्रोसेस है, डेल्टा क्यू जीरो, हीट का लेन देन नहीं है। तो क्या होगा, work done minus delta U के बराबर होगा, work done minus delta U के बराबर होगा। अगेन यहां पर मैं एक पॉइंटर बता रहा हूं, एडियाबैटिक प्रोसेस का वर्क डन का फॉर्मूला बहुत पूछा जाता है, बहुत पूछा जाता है, जो भी आने वाला है आगे। वर्क डन का फॉर्मूला बहुत पूछा जाता है, तो अभी से सतर्क हो जाओ, याद होना चाहिए फॉर्मूला वो। इससे डेरिवेशन करेंगे तो एक इक्वेशन आ जाएगी, पीवी की power gamma equal to constant. जैसे आइसोथर्मल में पीवी इक्वल टू कांस्टेंट था, यहां पर पीवी की power gamma equal to constant आ जाता है। गामा एडियाबैटिक कांस्टेंट होता है, गामा एडियाबैटिक कांस्टेंट होता है, ठीक है, ये याद रखेंगे अपन। तो P1 V1 की power gamma is equal to P2 V2 की पावर गामा। एडियाबैटिक प्रोसेस जब भी आ जाए ये इक्वेशन तो लिख के बैठ जाया करो, सवाल इसी से सॉल्व होते हैं।
P one we one की power gamma is equal to P two V two की पावर गामा। गामा क्या होता है आगे पढ़ेंगे वो, ठीक है। Work done by gas minus delta U minus F by two N R delta T, N R delta T by one minus gamma, F by two one minus gamma के बराबर होता है। ये भी आगे बताऊंगा, अभी अभी के लिए एक बार कर लो इसको, ये भी आगे देखेंगे अपन सारे रिलेशन। मेन चीज जो फॉर्मूला है, this is like super super important. तीन बार सवाल आ चुके हैं तीन साल में इसमें, अलग अलग शिफ्ट में। तो work done by adiabatic process, work done by gas in adiabatic process should be remembered, P final V final minus P initial V initial upon one minus gamma, upon one minus gamma, upon one minus gamma, ठीक है। तो भाई P final V final minus P initial V initial upon one minus gamma, इसको याद रखना। इसका derivation simple minus delta U minus F by two N R delta T, क्योंकि delta U F by two N R delta T होता है, एफ की वैल्यू एफ बाई टू की वैल्यू वन माइनस गामा हो गई माइनस के साथ में, तो P final V final minus P initial V initial upon one minus gamma, इसको हम याद रखेंगे। P final V final minus P initial V initial upon one minus gamma, awesome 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 awesome. तो पीवी की power gamma equal to constant, ये एक फॉर्मूला याद रखना है, this is very important and this is very important. बाकी कुछ याद रखो नहीं रखो, ये दोनों जरूर याद रखने हैं एडियाबैटिक प्रोसेस में, राइट। चलिए, मोलर हीट कैपेसिटी जीरो होती है इसमें, क्योंकि हीट का लेन देन ही नहीं हो रहा, तो C इक्वल टू जीरो। ये सिंपल है, जनरली ये कोई नहीं पूछता है, पर आ जाए तो याद होना चाहिए। C जीरो के बराबर होती है मोलर हीट कैपेसिटी, ठीक है। डेल्टा क्यू जीरो है। बल्क मॉडुलस इसमें जो होता है वो गामा पी होता है, वो गामा पी होता है। आइसोथर्मल में पी था, यहां पर गामा पी है। ट्रिक बताता हूं याद करने की, देखो ट्रिक बताता हूं याद करने की, ट्रिक बताता हूं याद करने की। कोई सी भी इक्वेशन हो, पीवी की पावर एक्स, पीवी की पावर एक्स हो, उसका बल्क मॉडुलस होगा x टाइम्स पी। पीवी की पावर x इक्वल टू अगर कांस्टेंट है कोई भी प्रोसेस का नेचर, x कुछ भी हो सकता है, तो बल्क मॉडुलस जो है वो x टाइम्स p होगा, x टाइम्स p होगा। आइसोथर्मल में x कितना था? वन था। आइसोथर्मल में x कितना था? वन था, तो यहां पर भी वन आ रहा था। बल्क मॉडुलस p के बराबर था आइसोथर्मल में, आइसोथर्मल में बल्क मॉडुलस p के बराबर था। अगेन I am repeating, बहुत क्वेश्चन आते हैं, याद होना चाहिए। यहां पर देखो गामा है, पीवी की पावर गामा है, खोपड़ी पर गामा है, तो यहां पर भी गामा है। यहां पर मामा है तो यहां पर भी मामा है, यहां पर नाना है तो यहां पर भी नाना है। अभी नाना आएंगे आगे पॉलीट्रोपिक प्रोसेस में। तो मामा तो मामा, काना तो काना, जामा तो जामा, नाना तो नाना।
समझ गए? आइसोथर्मल पीवी की power one equal to constant, तो यहाँ पर वन आ रहा था तब, याद रहेगा। अभी एक और आएंगे नाना आगे पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस में, उसमें भी देख लेंगे अपन। गामा पी हो गया sir, very good. Two adiabatic curves intersect नहीं करती, बहुत बढ़िया, अच्छी बात है, वेल एंड गुड, समझ में आ गया ये तो। चलिए एडियाबैटिक प्रोसेस में जो स्लोप होती है पीवी की वो कितनी होती है? वो होती है अपनी minus gamma P naught by V naught. Isothermal में कितनी होती थी? यहाँ वन आता था, वन के बदले गामा आ गया, दैट्स इट। वन के बदले गामा आ गया, वन के बदले मामा आ गया यहाँ पर, गामा मामा, ठीक है ना, minus gamma P naught by V naught. वहां पर minus P naught by V naught थी, यहाँ भी नेगेटिव स्लोप ही होती है, यहाँ भी नेगेटिव स्लोप ही होती है, minus gamma P naught by V naught. याद रखना स्लोप, इस पे सीधा क्वेश्चन आया था इस पे भी, ठीक है, minus gamma P naught by V naught, PV की स्लोप होती है, पीवी की स्लोप होती है, पीवी की स्लोप होती है। तो पीवी की खोपड़ी पे जो है मामा वो minus P naught by V naught से मल्टीप्लाई हो जाता है, वही सेम मामा, जैसे कटप्पा मामा था वैसे यहाँ पर भी मामा आएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया सर, रिवाइज हो गया। आइसोथर्मल में बताओ कितनी आई थी slope? Minus P naught by V naught. Adiabatic में कितनी आ गई? Minus gamma P naught by V naught. Tang टैंग, चलिए बहुत बढ़िया। अब एक सवाल, बल्क मॉडुलस आप कर चुके हो, माइनस गामा पी का माइनस से कैंसिल हो जाएगा, गामा पी डेरिवेशन करवा दिया यहाँ पर, डीपी बाई डीवी को स्लोप करके लिख दो, वी से we cut जाएगा, गामा पी आ जाएगा। चलिए सर ये तो रिवाइज हो गया, ठीक है। अब एडियाबैटिक प्रोसेस का जो ग्राफ आता है पीवी का ऐसा आता है, वो आपको बनाना आता है क्योंकि पी प्रोपोर्शनल टू वी की पावर माइनस गामा होता है। टेम्परेचर आप चेंज कर सकते हैं। देखो अगर आप PV is equal to NRT लगा के इन दोनों इक्वेशन की मदद से ये इक्वेशन आ जाएगी। पीवी की power gamma equal to constant, V को रख दो एनआरटी बाय पी, उससे ये इक्वेशन आ जाएगी। तो आपके तरह तरह के ग्राफ, ये एडवांस में आते हैं ये क्वेश्चन कि प्रेशर टेम्परेचर का ग्राफ कैसा होगा, ये जनरली एडवांस लेवल के क्वेश्चन आते हैं। तो उसमें आपको टी की खोपड़ी पे देखना पड़ता है क्या आ रहा है, रटने की जरूरत नहीं है, डिराइव करना पड़ेगा इसको वहां पर ही, डिपेंडिंग ऑन यहाँ वर्सेस यहाँ किसका ग्राफ दे रखा है। तो आप दो इक्वेशन यूज करना, this is first equation, this is second equation, और जिन भी दो वेरिएबल के बीच में रिलेशन निकालना है वो आ जाएगा। यहां पर रिप्लेस कर देना, यहां पर रिप्लेस कर देना। जैसे वॉल्यूम हटाना है आपको जिंदगी में से, प्रेशर टेम्परेचर में रिश्तेदारी चाहिए, जब रिश्तेदारी प्रेशर और टेम्परेचर में चाहिए तो वॉल्यूम का क्या काम, जब मियाँ बीवी राजी तो क्या करेगा पाजी, तो पाजी को उड़ाओ। कैसे उड़ाएं सर? We को रखो एनआरटी बाय पी, ट्रिक बता दी यहाँ पर, ठीक है। रिवाइज्ड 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 हो गया सर, ठीक है। वन और टू की मदद से टू हमेशा सेम रहेगी, वन हमेशा सेम रहेगी। अब किसको उड़ाना है, कौन पाजी है उसको हटाओ। वॉल्यूम टेम्परेचर का ग्राफ चाहिए तो पी फॉर पाजी, हटाओ पाजी को, काम खत्म, ठीक है, ठीक है, चलो बहुत बढ़िया।
अब एक क्वेश्चन जो पहले आया करता था काफी बार, आजकल तो कम हो गया है आना, लेकिन जो पहले आता था, एक इनमें से आइसोथर्म है, एक एडियाबैटिक है, बताओ कौन सी कौन है। दो गर्व, दो कर्व्स बना दी, वन और टू, एक आइसोथर्मल एक एडियाबैटिक, एक एडियाबैटिक। पहचान कौन, कैसे पहचानते हैं? स्लोप बना लो भाई साहब, स्लोप बना लो। तो ये जहां पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं, जहां पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं वहां स्लोप बना लो। वन की स्लोप ज्यादा, टू की स्लोप कम। ये वन की स्लोप, ये टू की स्लोप। एडियाबैटिक की स्लोप आइसोथर्मल से मैग्नीट्यूड में ज्यादा होती है क्योंकि गामा वन से ज्यादा होता है, मामा वन से ज्यादा होता है, ठीक है ना। जैसे सुंदर मामा है टप्पू का, वैसे एडियाबैटिक की स्लोप आइसोथर्मल से ज्यादा है। मामा हमेशा तेज होता है, ध्यान रखना। जेठालाल से पूछ लेना उसकी क्या हालत होती है जब सुंदरलाल आ जाता है। शायद अगर जो बच्चे तारक मेहता देखते होंगे वो समझ सकते हैं इस चीज को, पर ठीक है। सो एडियाबैटिक की स्लोप हमेशा आइसोथर्मल से ज्यादा होती है, ध्यान रखना। तो जहां पर ये इंटरसेक्ट कर रहे हो आप स्लोप बना लो, इंटरसेक्शन पॉइंट पर स्लोप बना लो, जिसकी स्लोप ज्यादा वो एडियाबैटिक। तो स्लोप ज्यादा वाला एडियाबैटिक, स्लोप ज्यादा, इसकी ट्रिक मैं बता देता हूं, स्लोप ज्यादा because there is mama, that is gamma, ठीक है, वो मामा गामा, समझ गए, क्योंकि गामा वन से बड़ा होता है इसलिए इसकी स्लोप का मैग्नीट्यूड ज्यादा होता है। तो एडियाबैटिक की स्लोप ज्यादा होती है आइसोथर्मल से। तो ये सीधे सीधे चार नंबर मिलते थे, ये कभी भी क्वेश्चन उठ के आपके सामने आ सकता है, ध्यान रखना, एडियाबैटिक की स्लोप ज्यादा होती है, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। नाउ अब अगर अपन बात करें सीपी और सीवी, ये जो है बहुत बढ़िया रिलेशन है, CV F by two R, CP F by two R plus R. तो एक महाराज ने रिलेशन दिया, देखो सीपी माइनस सीवी आर है, इसे मेयर साहब नाम के साइंटिस्ट थे, उन्होंने दे दिया मेयर्स इक्वेशन नाम पड़ गया। यार अगर उस जमाने में हम होते तो हम ही बता देते सीपी माइनस सीवी आर है, हमारे नाम से ये इक्वेशन जानी जाती, पर अब तो नाम पड़ चुका है। सीपी माइनस सीवी आर के बराबर होता है। Very important relation. सर क्या मजाक कर रहे हो, सिंपल तो है, सीपी माइनस सीवी आर है, पर आप इस तरह से ध्यान रखना, सीवी याद रख लेना, सीपी भले डिराइव कर लेना इस रिलेशन से। तो CV F by two R, CP F by two R plus R, F by two R plus R, ठीक है। और CP by CV gamma होता है एडियाबैटिक कांस्टेंट, जो गामा मामा हम पढ़ते आ रहे थे, रिवाइज करते आ रहे थे, CP by CV gamma, CP by CV gamma, CP by CV gamma, यहीं के यहीं अभी के अभी सब याद करके उठेंगे, सीपी बाई सीवी गामा। चलो सर बढ़िया, मजा आ गया। अब ये गामा सीपी सीवी, आप तीन टाइप की जो गैसेस हैं, मोनोएटॉमिक, डायटोमिक और पॉलीएटॉमिक नॉन लीनियर, उनके लिए ये वैल्यूज आप याद रखना। देखो C V F by two R, C P F by two R plus R, C P by C V gamma. तो मोनोएटॉमिक के लिए याद करा था तीन पाँच छः, मोनो के लिए तीन, तो ये हो गया थ्री बाई टू आर। ये याद होनी चाहिए, क्वेश्चंस में देते नहीं है ये। Three by two R, F की वैल्यू तीन डाल दो, ये हो जाएगी five by two R, three by two plus one five by two, ठीक है। और गामा हो जाएगा फाइव बाई थ्री, गामा हो जाएगा, दोनों को डिवाइड कर दो, टू से टू कट जाएगा फाइव बाई थ्री। तो मोनोएटॉमिक का गामा फाइव बाई थ्री। मुझे याद नहीं रहते थे तो मैं तो यार इन दोनों से डिराइव कर लेता था, ये फॉर्मूले तो याद रखने पड़ते हैं, five by two R, three by two R. अगर डायटोमिक है या ट्राइएटॉमिक लीनियर है जिसका कि एफ पाँच है, तो ये हो जाएगा फाइव बाई टू आर, ये हो जाएगा सेवन बाई टू आर, वो हो जाएगा seven by five, one point four. अगर पॉलीएटॉमिक या ट्राइएटॉमिक नॉन लीनियर है, छः है, तो six by two R, eight by two R, मतलब फोर आर, इसका थ्री आर और ये वन पॉइंट थ्री थ्री। तो जैसे जैसे एटॉमिसिटी बढ़ती जाती है, लीनियर नॉन लीनियर, जैसे जैसे मतलब एक बार को तीन पाँच छः, जैसे जैसे एफ बढ़ता है गामा घटता है। तो अब याद भी रख सकते हो इस तरह से, एफ बढ़ता है गामा घटता है। अब ये रिलेशन NEET में इसमें काफी क्वेश्चन आ जाते हैं इन रिलेशंस के ऊपर। तो ये जो है तीन रिलेशंस हैं जो कि डिराइव हुए हैं, ये डिराइव कर सकते हैं अपन C P F by two R, C V F by two R plus R, दोनों को डिवाइड कर दो तो ये आ जाएगा डिवाइडिंग, तो F by two plus one upon F by two is equal to gamma. इससे डिराइव हुई है पहले नंबर की इक्वेशन। दोनों इक्वेशंस को डिवाइड करो, गामा के इक्वेट करो, आर से आर कट गया, F by two plus one upon F by two is equal to gamma, तो F is equal to two upon gamma minus one. Derive कर लेना, याद नहीं हो तो याद रख सको, मेमोरी अच्छी है तो याद रख लेना, ये वाला रिलेशन याद रख लेना, इन दोनों को याद रखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ इसको लर्न कर लेना, इस वाले को, ये दोनों तो डिराइव हो जाएंगे। फिर एफ बाई टू आर से डिराइव हो जाएगा ये, और ये F by two R plus R से डिराइव हो जाएगा ये, C P by C V equal to gamma से डिराइव हो जाएगा ये, इसको याद रख लेना, F is equal to two upon gamma minus one. इससे तेज अपन थर्मोडायनेमिक्स का रिवीजन नहीं कर सकते हैं, क्योंकि अगर मैं इससे तेज आपको करा दूंगा मतलब कुछ मिस करेंगे, हमें कुछ मिस नहीं करना है, इसलिए इतना टाइम थर्मोडायनेमिक्स के रिवीजन को देना पड़ता है। यार बड़ा चैप्टर है, this is the fastest possible revision covering all the formulas. अगर मैं शॉर्टन अप करूंगा मतलब मैं कुछ काट रहा हूं, लेकिन हम सब ले रहे हैं तो इतना तो करना पड़ेगा, ठीक है। This is fastest possible revision of thermodynamics, believe me, ठीक है। तो F is equal to two upon gamma minus one, इसको याद कर लेना।
डिराइव करने में टाइम जाता है, उससे एक लाइन में डिराइव हो जाएगा, पर याद कर लेना। चलिए बहुत बढ़िया सर, मजा आ गया, ठीक है। अब यार गामा मिक्सचर के ऊपर पहले सवाल आते थे, अभी कुछ सालों से दिख नहीं रहे हैं, पर इस पे सवाल आते थे। जैसे हमने एफ इक्विवेलेंट पढ़ा था, वैसे गामा मिक्सचर पे सवाल आते हैं कि भाई गामा वन की गैस को एन वन मोल्स और N two moles gamma two की गैस को मिक्स कर दिया, तो मिक्सचर का गामा बताओ, मिक्सचर का मामा बताओ। तो बच्चे जो है, बच्चे जो है ये लिख देते हैं, ठीक है, एफ मिक्स लिख देते हैं। अब बच्चे एफ मिक्स के बदले गामा मिक्स लिख देते हैं कि सर जब एफ का ये फॉर्मूला आया है तो गामा का भी तो ये फॉर्मूला आएगा, gamma mixture is equal to N one gamma one plus N two gamma two upon N one plus N two. इससे सावधान रहना, ये गलत फॉर्मूला है। एफ को आपको two upon gamma minus one रखना पड़ेगा, तब जाकर ये फॉर्मूला बनेगा। This is correct formula. Danger का साइन मैंने इसलिए लगाया, सीधे सीधे क्वेश्चन आता है इस पे, और एक ऑप्शन ये भी दिखता है वहां पर N one gamma one plus N two gamma two one N one plus N two. बच्चे इसके भरोसे ये लगा के बोलते हैं यस, एग्जामिनर भी पीछे से बोलता है यस। आप सोचते हो मुझे मिले चार, वो बोलता है आपको मिले माइनस एक, ठीक है। तो यार गामा में पर्टिकुलरली इस चीज का ध्यान रखना। एफ मिक्स का फॉर्मूला जो होता है, गामा मिक्स का फॉर्मूला वो नहीं होता है, इसलिए मैंने यहाँ खोपड़ी बना दी। तो जब भी गामा मिक्सचर आ जाए, सारांश सर की खोपड़ी, अरे सारांश सर की खोपड़ी नहीं है, मतलब सारांश सर की डेंजर वाली खोपड़ी याद कर लेना। सर ने डेंजर का साइन बनाया था गामा मिक्स में, हमेशा डेंजर का साइन, भैया उसका फॉर्मूला अलग होता है। एफ को two upon gamma minus one रखना, तो देखो F two upon gamma mix minus one, two upon gamma one minus one, two upon two से टू कट जाएगा, ये इधर पहुंच जाएगा। तो ये फॉर्मूला मत चेप के आना, ये ऑप्शन में दिखेगा, पहले ही बता रहा हूं, ठीक है। बार बार बच्चे बोलते हैं सर आपने अच्छा वो पहले ही बता दिया, ये दिखेगा। एफ मिक्स का सही है, बेसिक इक्वेशन वही है एनर्जी कंजर्वेशन, पर गामा में सेम फॉर्मूला नहीं होता, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। नाउ पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस, पांचवा प्रोसेस। अभी तक चार प्रोसेस पढ़ चुके हैं अपन, आइसोकोरिक, आइसोबारिक, आइसोथर्मल, एडियाबैटिक। चौथा है, पांचवा है पॉलीट्रॉपिक। एकदम एडियाबैटिक जैसा है, एडियाबैटिक जैसा है, दिमाग नहीं लगाना, गामा के बदले एक्स आ जाता है, बस गामा के बदले एक्स आ जाता है और कुछ नहीं है। तो कंपैरिजन कर लो, ये पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस में एक्स आ जाता है, एक्स कोई भी नंबर हो सकता है, तो जो यहां पर होगा गामा के बदले एक्स यहां पर आ जाएगा, जो यहां पर होगा गामा के बदले एक्स आ जाएगा, मामा के बदले एक्स आ जाएगा, बस काम खत्म। देखो जो यहां पर होगा स्लोप स्लोप में गामा के बदले एक्स आ गया, गामा के बदले एक्स आ गया, बस दिमाग ही नहीं लगाना। बल्क मॉडुलस गामा पी तो bulk modulus XP, bulk modulus XP, bulk modulus XP.
ठीक है, वहां गामा पी था या एक्स पी था, खत्म हो गया polytropic process. Fastest revision. Molar heat capacity, भाई मोलर हीट कैपेसिटी अब यहां पर ऐसी होती है, एडवांस में ये क्वेश्चन आता है, मेन और NEET में जनरली मोलर हीट कैपेसिटी इसकी नहीं आती है, तो इसको डिराइव करना पड़ता है यार, ये फॉर्मूला याद नहीं रहता है जनरली। तो molar heat capacity polytropic process एक बार एडवांस में डिराइव करने के लिए आई थी ऑप्शन में, कैलकुलेट करने के लिए, तो वो एक्चुअल कैलकुलेट करनी पड़ती है। Delta U plus W, delta U को लिखो पहले और डब्ल्यू को लिखो, डिराइव करना पड़ता है, ये आ जाती है। डेरिवेशन किसी को देखना हो मेन लेक्चर में से देख लेना। मेंस और NEET में रेयरली आते हैं, ऐसा नहीं बोल रहा नहीं आ सकते, रेयरली आते हैं, लेकिन एडवांस में ये आया हुआ है, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। Now free expansion of gas advance में एक बार आ चुका है, इसलिए इसको रिवाइज कर रहे हैं हम। एक बीकर है जिसमें एक साइड गैस भरी है, दूसरी साइड वैक्यूम है। हमने यहां पर से पार्टीशन हटा दिया, ये पार्टीशन बना हुआ है, देखो यहाँ पर ये ये पार्टीशन बना हुआ है, इसको हटा दिया तो गैस फ्री एक्सपेंशन करेगी। यहाँ वैक्यूम में जब गैस एक्सपेंड करती है उसे फ्री एक्सपेंशन कहते हैं। मेन और NEET में रेयरली पूछे जाते हैं, एडवांस में आता है, इसलिए इसको एक बार कंप्लीटनेस के लिए रिवाइज करवा रहा हूं यहां पर, राइट, ठीक है। फिर कार्नोट साइकिल पे जंप करेंगे सीधे, तो जैसे ही इसको हम यहां से जैसे ही इसको हम यहां से गैस को खोल देते हैं तो इसमें कुछ चीजें आप ध्यान रखना। इसमें वर्क डन जीरो होता है, क्विकली रिवाइज कर लो, क्योंकि पिस्टन हमने पूरे हटा दिया, सरकाया नहीं, पूरा ही हटा दिया इसको, और वैक्यूम में सरक रहा था तो वैसे भी फोर्स नहीं लग रही थी, तो वर्क डन जीरो होता है, हीट सप्लाइड जीरो है, डेल्टा यू जीरो है। तो फ्री एक्सपेंशन में आपको ध्यान रखना है तीनों वेरिएबल्स का चेंज जीरो होता है। फ्री एक्सपेंशन में तीनों का चेंज जीरो होता है, ध्यान रखना है, ये तीनों का चेंज जीरो होता है, टेम्परेचर भी चेंज नहीं होता है, PV equal to NRT आप लगा सकते हो। तीनों का चेंज जीरो होता है, तो प्रेशर इनिशियल अगर वॉल्यूम डबल हो गई तो प्रेशर आधा हो जाएगा। इसका ग्राफ ही एग्जिस्ट नहीं करता, इसका रास्ता आज तक नहीं पता गैस कैसे जा रही है यहां से लेकर यहां तक, बस इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट पता है, बीच का रहस्य है जो अभी तक किसी ने सुलझाया नहीं है कि यार किस रास्ते से जा रही है। इनिशियल स्टेट और फाइनल स्टेट पता है, बीच का रास्ता पता ही नहीं है। तीनों वेरिएबल फ्री एक्सपेंशन में जीरो होते हैं, आप इतना ध्यान रखना, तीनों वेरिएबल फ्री एक्सपेंशन में जीरो होते हैं, इतना ध्यान रखना। चलिए ऑसम, रिवाइज्ड। अब चलिए जो इस चैप्टर का सेकंड पार्ट है जो हम पंद्रह मिनट में पूरा रिवाइज कर लेंगे। अभी तक बिल्कुल सारे प्रोसेस के सारे वेरिएबल्स हमने देख लिए, देखो आप लोगों ने मचा दिया, सब दिमाग में बैठ गए। अब देखते हैं कार्नोट साइकिल, बस अब पंद्रह मिनट में अपना पूरे चैप्टर का रिवीजन हो जाएगा। अभी तक चले हो आगे भी चलो, हिम्मत नहीं टूटनी चाहिए बीच में, देखो बिल्कुल भी। कार्नोट साइकिल, और सर क्या आ गया, ये साइक्लिक प्रोसेस होता है, ए बी सी डी, A B C D E F G H I, गाना नहीं है ये। A to B, B to C, C to D, D to A. Carnot cycle में ये महाराज आइसोथर्मल प्रोसेस होते हैं, ये एडियाबैटिक होते हैं, ये आइसोथर्मल होते हैं, ये एडियाबैटिक होते हैं। तो कार्नोट साइकिल दो आइसोथर्मल और दो एडियाबैटिक से मिलके बना होता है। अब आप बता सकते हो कौन सा एडियाबैटिक कौन सा आइसोथर्मल। इस पॉइंट पे देखो स्लोप किसकी ज्यादा, इसकी ज्यादा, स्लोप ज्यादा बिकॉज देयर इज मामा, मामा किसका, एडियाबैटिक का, तो ये एडियाबैटिक, ये आइसोथर्मल, ये आइसोथर्मल, ये एडियाबैटिक। चेक करने का तरीका कार्नोट की ट्रिक, हमेशा स्लोप से चेक कर लिया करो। जिसकी स्लोप ज्यादा इंटरसेक्शन पे, मामा स्लोप ज्यादा because there is mama and mama comes in adiabatic, adiabatic iso, adiabatic iso, adiabatic iso, adiabatic iso, alternate adiabatic iso, adiabatic iso पे ऊपर वाला आइसोथर्मल होता है। ये हाई टेम्परेचर का आइसोथर्मल है, ये लो टेम्परेचर का आइसोथर्मल है। सर आइसोथर्मल मतलब क्या होता है सर, भूल गए हम। अरे आइसोथर्मल ट्रिक, आइसो मतलब सेम, थर्मल मतलब हीट, टेम्परेचर सेम है, okay, A to B temperature same, D to C, C to D temperature same, high temperature low temperature, Carnot cycle revise हो गया सर पूरा का पूरा। Iso adia iso adia iso adia iso adia, कैसे, मामा स्लोप ज्यादा एडियाबैटिक में, ऑसम रिवाइज्ड, मजा आ गया सर, ठीक है। कार्नोट साइकिल रिवाइज हो गया। तो आप A B C D A, A B C D A बना सकते हो, टिंग टोंग टिंग टोंग, ठीक है, टिंग टोंग टिंग टोंग टिंग टोंग करके हो जाएगा। ऊपर वाला हाई टेम्परेचर, नीचे वाला लो टेम्परेचर। चलिए अब आइसोथर्मल आता है, वो आइसोथर्मल क्या, कार्नोट साइकिल काम आता है हीट इंजन में। जो गाड़ियों के इंजन होते हैं ना उसमें कार्नोट साइकिल का प्रोसेस चल रहा होता है। हीट इंजन में क्या होता है, हीट इंजन, गाड़ी का इंजन क्या करता है, पेट्रोल को जलाता है और हीट सप्लाई करता है और धुआं छोड़ता है। इस तरह से समझ लो। तो इंजन क्या करता है, हॉट रिजर्वायर पे इंजन क्या करता है, हॉट रिजर्वायर और कोल्ड रिजर्वायर दो होते हैं। देखो वहां पर आप इंजन देखो, अंदर इंजन एकदम गर्म होता है, वहां से वो हीट लेता है, यहां से ये हीट लेता है क्यू इन, और बाहर ठंडे एनवायरनमेंट में हीट छोड़ता है। इन देखो मैं आपको इस तरह से रिवीजन में इस तरह से समझा रहा हूं, आपको चीज याद हो जाएगी। कार्नोट साइकिल में जो क्वेश्चन आते हैं JEE में पर्टिकुलरली, वो फॉर्मूले के अंदर से भी आते हैं। NEET में डायरेक्ट फॉर्मूले से आ जाते हैं, पर JEE में थोड़ा सा समझ जरूरी है, इसलिए समझ के चलना। इंजन क्या करता है, अंदर भभकती आग होती है, वहां से हीट लेता है और बाहर धुआं छोड़ देता है। पर गाड़ी का काम ये नहीं होता है पेट्रोल जला के धुआं छोड़ो, ये नहीं होता है। उसका काम होता है कुछ वर्क देना। आपका गाड़ी का टायर घूमता है, वर्क होती है, तो गैस वर्क करती है। Work done by gas positive होता है हीट इंजन में। आपकी गाड़ी को चलाती ना, पेट्रोल चलता है तभी तो गाड़ी चलती है। इलेक्ट्रिसिटी में अलग चीज होती है, पर अभी पेट्रोल से समझो तो वर्क डन, ठीक है, तो जो कार्नोट साइकिल है उसमें क्या होता है, हीट लेना हीट देना। एडियाबैटिक में भाई ये आइसोथर्मल थे, ये आइसोथर्मल थे, ये एडियाबैटिक थे। एडियाबैटिक में तो हीट का लेन देन होता ही नहीं है, और ये आइसोथर्मल था, ठीक है। तो देखो यहां से हीट, इस प्रोसेस में हीट आती है, टी हाई, हाई टेम्परेचर पे हीट लेता है, लो टेम्परेचर पे हीट देता है, हाई टेम्परेचर पे हीट लेता है, लो पे हीट देता है। अब जो इसमें ध्यान रखना है, वर्क डन कितना हुआ, इससे देखो एनर्जी कंजर्व्ड है, हमने हीट ली, धुआं छोड़ा, बचा हुआ हमने वर्क किया। हमने मान लो 500 जूल की हीट ली, 300 जूल का धुआं छोड़ दिया, 200 जूल कहां गए, काम आ गए, उसका वर्क डन कर लिया। तो work done is Q in minus Q out, Q in minus Q out. तो एफिशिएंसी डिफाइन होती है net work done upon Q in. इसका आपको इतना बढ़िया एक्सप्लेनेशन मिलेगा esaral ऐप में, रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। देखो एफिशिएंसी कैसे डिफाइन होती है, आपकी एफिशिएंसी कैसे डिफाइन होती है, आपका कितना आउटपुट अपॉन आपने कितना इनपुट दिया। तो इंजन का आउटपुट क्या है, इंजन के लिए आउटपुट क्या है, भाई तूने कितना वर्क किया, दिस इज माय आउटपुट, ये मेरा आउटपुट है, और मैं तेरे को क्या इनपुट दे रहा हूं, ये मेरा इनपुट है, दिस इज माय इनपुट. तो output upon input is efficiency. Net work done by heat in, efficiency of cyclic process पढ़ा था देखो हमने, net work done by heat in, efficiency of cyclic process पढ़ा था, वो ऐसे डिफाइन होती है वो, ठीक है। ये आ जाती है इसके बराबर, कार्नोट साइकिल में वो चीज आ जाती है, कार्नोट साइकिल में वो चीज आ जाती है efficiency one minus T low by T high, one minus T low by T high, one minus T low by T high. इसको याद रखना है, याददाश्त चली जाए पर ये ना जाए, रघुकुल रीत सदा चली आए, याददाश्त जाए पर ये फॉर्मूला ना जाए। सर वो प्राण जाए पर वचन ना जाए होता है, अरे याददाश्त जाए पर ये ना जाए, जब तक JEE या NEET ना हो जाए और तुम अच्छे कॉलेज में ना पहुंच जाए तब तक ये फॉर्मूला दिमाग से ना जाए। क्या बात है, ऑन द स्पॉट कविता बनती है आजकल, तो मजा आ जाता है। तो eta is equal to one minus T low by T high, eta बोलते हैं इसको, ईटा, ये अजीब सा एन है, eta, one minus T low by T high. इसको याद रखने की ट्रिक देखो, एफिशिएंसी हमेशा वन से कम होती है। बच्चे भूल जाते हैं, सर वो वन माइनस था कि क्या था, सर वो ऊपर टी लो था टी हाई था, ऊपर टी लो आएगा तभी तो ये नंबर ये नेगेटिव नहीं हो सकता, ये वन से ज्यादा नहीं हो सकता, तो ये कम अपॉन ज्यादा, तभी तो वन से माइनस होएगा। तो one minus T low by T high, one minus T low by T high, one minus T low by T high is efficiency. इसको नहीं भूल सकते आप, महापाप है इसको भूलना। सीधे इस फॉर्मूले पे चार नंबर के क्वेश्चन आते हैं। One minus T low by T high, जो आपका work done upon Q in था वो आ जाता है डिराइव करने के बाद one minus T low by T high. याद रखना है इसको, याद रखना है, one minus T low by T high.
ठीक है। तो भाई कि मैक्सिमम एफिशिएंसी कार्नोट साइकिल की होती है, ये तो ठीक है। One minus T low by T high, that's it, याद रखना है इसको, दैट्स इट, याद रखना है इसको। One minus T low by T high, that is W by Q in, W by Q in, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। तो अब देखो, अच्छा मजे की बात, सबसे इंपॉर्टेंट चीज जहां खोपड़ी बनानी चाहिए, temperature are in kelvin, are in kelvin, हमेशा ये केल्विन में जाते हैं, हमेशा ये केल्विन में जाते हैं, ये ध्यान रखना, ठीक है, हमेशा केल्विन में जाते हैं। जैसे ये सवाल है कि एक कार्नोट इंजन इतनी हीट लेता है, सोर्स इतने पे है और सिंक इतने पे है, सोर्स इतने पे है, सिंक इतने पे है, वर्क डन बताओ कितना होगा। तो efficiency is equal to one minus T low by T high is equal to work done upon Q in. Sir very simple, मजा आ गया। टी लो गिवन है, टी हाई गिवन है, बच्चे सटासट रखते हैं 127 बाय 527। अबे रुक जा ओ दिल दीवाने, सोचूं तो मैं जरा टिंग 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 टिंग। भैया केल्विन में लाओ पहले इसको, केल्विन में लाओ, डिग्री सेल्सियस में ना जाओ, दिखावे पे ना जाओ, अपनी अकल लगाओ। ये कितनी है, सिक्स इंटू टेन की पावर सिक्स। बस इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको केल्विन में कन्वर्ट करना पहले। तो ये आ जाएगा four hundred upon eight hundred, four hundred upon eight hundred. Solve कर लेना। इसका समझाने का एम था केल्विन में लाना है, दैट्स इट, दैट्स इट, ठीक है। चलो अब जो है सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स, वैसे तो काम का नहीं है, पर इसका स्टेटमेंट कभी आ जाए तो सीधे सीधे बोलता है एफिशिएंसी ऑफ साइक्लिक प्रोसेस हमेशा एक से कम होनी चाहिए। एफिशिएंसी ऑफ साइक्लिक प्रोसेस हमेशा एक से कम होनी चाहिए। ऐसा नहीं हो सकता बिना धुआं छोड़े गाड़ी चला लो, ही धुआं छोड़ना पड़ेगा। अगर पेट्रोल चला रहे हो तो धुआं छोड़ना पड़ेगा, सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स ये कहता है अगर पेट्रोल चला रहे हो तो धुआं छोड़ना पड़ेगा। इस तरह से इसको याद रख लो। क्यू आउट जीरो नहीं हो सकती, वर्क डन सीधे सीधे क्यू इन के बराबर नहीं हो सकता, एफिशिएंसी वन नहीं हो सकती हमेशा, मतलब वन से कम होगी एफिशिएंसी, वन हो ही नहीं सकती एफिशिएंसी। ये लॉ बना दिया, किसी की औकात वन से बरा, वन के बराबर लाके बता दो, ठीक है ना। वन, वन नहीं हो सकती क्योंकि one minus T low by T high में वन तब होगी जब टी लो जीरो केल्विन हो जाएगा। तो ये बोलता है कि जीरो केल्विन पे ये सब चीज़ें ऑपरेट नहीं होती, आप वन से कम ही रख सकते हो इसको, ठीक है। इतना सा काम है। अब हम बात कर लेते हैं रेफ्रिजरेटर की। ये रेफ्रिजरेटर भी JEE मेन और NEET में आ जाता है। JEE मेन में कई बार इसमें से क्वेश्चन आए थे, उनका ये फेवरेट भी है। रेफ्रिजरेटर में क्या होता है भाई साहब? सर रेफ्रिजरेटर में आदमी को अंदर बिठाते हैं और वो गर्मा गर्म होके बाहर आता है। अरे भैया वो माइक्रोवेव होता है। रेफ्रिजरेटर में क्या होता है, आप फल को अंदर डालते हो वो ठंडा होता है। तो रेफ्रिजरेटर में क्या होता है, ये फ्रिज है, इसके अंदर में क्या होता है मामला, जो इंजन में होता है, जो इंजन में होता है उसका एकदम रिवर्स होता है। देखो विजुअलाइजेशन से समझो, इंजन में क्या होता था, पेट्रोल बर्न करते थे, हीट लेते थे और धुआं छोड़ते थे और किसी को वर्क देते थे। रेफ्रिजरेटर में क्या होता है, रेफ्रिजरेटर में देखो क्या होता है, फ्रिज के अंदर ठंडी चीज है, उससे आप हीट लेते हो और उससे हीट लेते हो। बाहर गर्मी है, गर्मियों में फ्रिज का काम देखो क्या होता है, अंदर जो मसाला पड़ा हुआ है, मान लो अंदर ये फ्रिज खोल के दिखाएंगे क्या, हाँ ये फ्रिज का पिछवाड़ा, ये फ्रिज का अगाड़ा, अंदर रखा हुआ है एप्पल, भाई साहब एप्पल का फोन नहीं, खाने वाला एप्पल रखा हुआ है। एप्पल से फ्रिज हीट लेगा, पीछे गर्मी हो रही है एकदम, फ्रिज के पीछे जाके देखना ऐसे वायरिंग्स होती है, वहां से यहाँ से गर्मी निकलती है। तो फ्रिज को क्या करना पड़ता है, फ्रिज को क्या करना पड़ता है, फ्रिज ठंडी चीज से गर्मी लेता है और बाहर गर्मी में और गर्मी देता है। फ्रिज बोलता है मेरे को अंदर ठंडे को और ठंडा करना है और बाहर गर्मी को और गर्मी करनी है। वो फ्रिज क्या खाता है सर, फ्रिज तो क्या खाता है, हम तो फ्रिज में से खाते हैं, फ्रिज क्या खाता है, दिमाग लगाओ, फ्रिज क्या खाता है। देखो मैं रिवीजन जितनी तेज पॉसिबल है ना उतनी तेज करा रहा हूं, लेकिन जितना आपको समझाने की जरूरत है ना उतना साथ में समझाता भी जा रहा हूं। फ्रिज क्या खाता है बोलो, फ्रिज क्या खाता है? फ्रिज सर बिजली खाता है। सर ये बिजली कौन है? अरे इलेक्ट्रिसिटी की बात हो रही है। फ्रिज इलेक्ट्रिसिटी खाता है, फ्रिज पे इलेक्ट्रिसिटी वर्क करती है, तो वो ठंडी से गर्मी खींचता है, गर्म में गर्मी फेंकता है। तो अगर आपको गर्मी में गर्मी चाहिए और तो आप फ्रिज के पीछे खड़े हो जाना, मस्त गर्मा गर्म हवा आएगी, ठीक है। तो फ्रिज क्या करता है, इंजन का उल्टा करता है, ठंडी से गर्मी लेता है और गर्मी को और गर्मी देता है। इसके लिए उसको इलेक्ट्रिसिटी देनी पड़ती है, उस पर वर्क डन करना पड़ता है हमको। हमें फ्रिज से बिजली पैदा नहीं करनी, फ्रिज को बिजली खिला के अंदर की चीज को जो कि ठंडी पड़ी है उसको और ठंडी करनी है और बाहर गर्मी को और गर्मी फैलानी है। समझ गए? समझ गए सर, वेरी गुड। तो देखो इसमें एफिशिएंसी कैसे डिफाइन होगी, इसमें देखो वर्क डन, इनपुट क्या क्या आ रहा है, अंदर क्या क्या एरो है, W plus Q in, W plus Q in Q out के बराबर, एनर्जी कंजर्व्ड है, एनर्जी कंजर्व्ड है, W plus Q in Q out के बराबर है, W plus Q in Q out के बराबर है। देख लो अंदर आया अंदर आया, बाहर इतना निकला, एडिशन, ठीक है। अब इसका कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस, अब बताओ फ्रिज के लिए, अब देखो आप अपने आप बता दोगे चीजें, अपने आप आप चीजें बता दोगे। देखो फ्रिज की एफिशिएंसी कैसे डिफाइन करेंगे, फ्रिज के लिए इनपुट क्या है, फ्रिज को हम क्या खिला रहे हैं, फ्रिज के लिए ये इनपुट है। और फ्रिज को कैसे मेजर करोगे, यार ये अच्छा फ्रिज है, ये बेकार फ्रिज है, फ्रिज का आउटपुट क्या है, फ्रिज का आउटपुट ये है, उसने कितनी गर्मी खींची, कितना लोगों को ठंडा किया, लोगों मतलब फलों को ठंडा किया, तो ये फ्रिज का आउटपुट है। और फ्रिज को आपने ये इनपुट दिया है, ये तो वेस्ट है, ये तो वेस्ट है, कुछ काम नहीं आती है।
आउटपुट अपॉन इनपुट। तो देखो output upon input, output upon input से फ्रिज की एफिशिएंसी डिटरमाइन होती है, फ्रिज की एफिशिएंसी डिटरमाइन होती है output upon input, output upon input. तो बस इसको कर लेना यार, Q in upon Q out minus Q in, ये होता है T low upon T high minus T low, T low upon T high minus T low, क्योंकि रिवर्स कार्नोट साइकिल होता है इसमें, कार्नोट साइकिल पलट गया तो ऐसा होता है कार्नोट साइकिल, एरो पलट जाते हैं, देखो सारे एरो पलट जाते हैं, आप तो ये ध्यान रखो, देखो एरो पलटे थे यहाँ पर, तो कार्नोट साइकिल में भी एरो पलट गए। अब जो पहले क्यू इन हो रही थी वो क्यू आउट, और जो क्यू आउट हो रही थी वो क्यू इन। तो लो टेम्परेचर पे क्यू इन होती है और हाई टेम्परेचर पे क्यू आउट होती है, और इनका जो रेशियो होता है ना हमेशा, ये क्यू का रेशियो ध्यान रखना, देखो Q out upon Q in is always equal to जिस टेम्परेचर पे ये हो रही होती है, T low upon T high, T low upon T, T high upon T low. मतलब ये जो, ये जो Q out versus Q in का जो रेशियो होता है ना, वो हमेशा इनके टेम्परेचर के प्रोपोर्शनल होता है, टेम्परेचर के रेशियो के बराबर होता है। तो देखो जहां पर क्यू इन है वहां पर टी लो लिख दो, जहां पर क्यू आउट है वहां पर टी हाई लिख दो, तो रेफ्रिजरेटर का फॉर्मूला बन जाएगा, रटने की जरूरत नहीं है। क्यू का रेशियो कार्नोट में भी टेम्परेचर के प्रोपोर्शनल होता है, रेफ्रिजरेटर में भी होता है, बस रेफ्रिजरेटर में बिल्कुल उल्टा हो जाता है, बिल्कुल उल्टा हो जाता है रेफ्रिजरेटर में। ठीक है सर, रिवाइज हो गया, मजा आ गया एकदम। ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। ठीक है ना, Q out Q in, T high T low, very good. तो ये क्यू इन के बदले टी लो रख दो, क्यू आउट के बदले टी हाई रख दो, फॉर्मूला बन जाएगा, बन जानी लाइफ। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया। अब लास्ट जो अपन करते हैं इस चैप्टर का रिवीजन में, एंट्रोपी। केमिस्ट्री में वैसे आप पढ़ते हो, एंट्रोपी का मतलब होता है कितना डिसऑर्डर है सिस्टम में, केमिस्ट्री में बहुत डिटेल में पढ़ते हो, जस्ट यहाँ पर रिवीजन के लिए कर रहे हैं। D S equal to D Q by T, change in entropy, change in entropy is D Q by T का integration, that's it. D Q by T का integration, D Q by T का इंटीग्रेशन याद रखना, change in entropy. Adiabatic process में जीरो होती है, टेम्परेचर केल्विन में होता है, एडियाबैटिक प्रोसेस में एंट्रोपी का चेंज जीरो होता है क्योंकि डी क्यू जीरो होती है। जस्ट रिवाइज करना है, D Q zero, delta S zero, temperature kelvin में होता है। ठीक है, इसी के साथ हमने पूरा थर्मोडायनेमिक्स का थ्योरी वाला पार्ट रिवाइज कर लिया। ठीक है, सारे प्रोसेसेस के सारे पैरामीटर्स, फास्टेस्ट पॉसिबल रिवीजन है थर्मोडायनेमिक्स का ये, बिना कुछ छोड़े, एक चीज भी हमने फॉर्मूला वाइज नहीं छोड़ी है। ठीक है ना, कई बार हीट पंप भी आ जाता है, बहुत रेयर ऑफ द रेयर आता है वो, पढ़ना है हीट पंप मेन लेक्चर में से पढ़ लेना, रेयर ऑफ द रेयर आता है, mainly Carnot cycle, heat engine का और रेफ्रिजरेटर आते हैं।
ठीक है। तो मेजर पार्ट पहले रिवाइज करें, माइनर जो एक आध बार कभी दस एक सालों में दिख गया उसकी टेंशन मत लो, पर जो लगभग हर साल में दिखता है उसको तो पहले रिवाइज करना है ही सही हमको, ठीक है। मेन लेक्चर्स देखने हैं, पूरा पढ़ना है, पाँच घंटे में वैसे पूरा थर्मोडायनेमिक्स पढ़ लोगे, esaral ऐप डाउनलोड कर लेना। This was revision lecture, fastest possible revision lecture, ठीक है। आपको माइंड मैप्स डाउनलोड करके प्रिंट कराने हैं, esaral ऐप में माइंड मैप्स मिल जाएंगे, लिंक गिवन है, एब्सोल्युटली फ्री है, हर चैप्टर के गिवन है, पूरे एक साथ पूरी फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ के भी पूरे बुकलेट फॉर्मेट में गिवन है ऐप में, प्रिंट करा लेना, सारे फॉर्मूले मिल जाएंगे यहां पर से, ठीक है। मचाना है, फोड़ना है, ठीक है। भाई साहब मजा आ गया आज तो एकदम। नॉन स्टॉप थर्मोडायनामिक्स का रिवीजन आज तो भाई एकदम नॉन स्टॉप थर्मोडायनामिक्स का रिवीजन हो गया, नॉन स्टॉप थर्मोडायनामिक्स का रिवीजन हो गया बिल्कुल आज तो एकदम। अब क्वेश्चंस अपन करेंगे, बिल्कुल क्वेश्चंस अपन करेंगे इसके, ठीक है। You will do questions. अब क्वेश्चंस में आपका कम से कम सिक्सटी परसेंट क्वेश्चंस तो ठीक होने चाहिए। तो अब क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे। अब देखो सबसे पहला जो क्वेश्चन है, अब आप पढ़ो, पांच मिनट का अपन ब्रेक लेंगे भैया, नॉन स्टॉप गाड़ी चलते चलते गला दुख गया एकदम। पांच मिनट का साइलेंट ब्रेक लेंगे अपन, उसके बाद क्वेश्चंस करेंगे। जब तक आप ये हलवा क्वेश्चन जो है वो सॉल्व करो, हलवा तो कर ही लोगे यार आप, जब तक ये, ये और बेटर हलवा है ये, इसमें इतने हलवे मिलेंगे आपको थर्मोडायनेमिक्स में। हलवे चलो मैं करा दूंगा, आप थोड़ा सा ठीक वाला कर लो, ये वाला करो, चलो आप क्वेश्चन जब तक ट्राई करो।
चलिए भाई बहुत बढ़िया। तो भाई अपन पहले एकदम सिंपल क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। देखो चार नंबर फोकट में बट रहे थे, देखो जैसे मैंने आपको बोला था, और मैं आपको बताऊं मतलब 80% से ज़्यादा question as it is with थोड़ा सम डेटा चेंज अपने वीडियो लेक्चर्स में से आए हैं। और 99% क्वेश्चन अगर अपन थर्मोडायनेमिक्स में बात करें तो शीट, esaral की जो शीट है, टॉपिक वाइज टेस्ट हैं और नोट्स हैं, मतलब वीडियो लेक्चर्स उसमें से आए हैं। मतलब हर क्वेश्चन आप कर सकते हो अगर आपने ये तीनों चीज़ें ढंग से कर रखी हो तो। 70-80% क्वेश्चन तो सीधे सिंपल लेक्चर्स में से आए हैं। ये बताओ पहले, देखो ये तो एकदम हलवा है। हीट और वर्क आर क्या है? क्यू और डब्ल्यू, क्यू और डब्ल्यू की बात हो रही है, क्या है ये बोलो फटाफट से सब लोग आंसर करो। I want, जितने मैं क्वेश्चन करा रहा हूँ टफ क्वेश्चंस भी करेंगे, मीडियम भी करेंगे, इजी भी करेंगे। 80% आपके क्वेश्चन सही होने चाहिए। देखो अभी के अभी यहीं के यहीं, ठीक है, मचा देंगे अपन, ठीक है। चलो तो यार थर्मोडायनेमिक्स में हीट और वर्क क्या है यार? सिंपल है, पॉइंट फंक्शन नहीं, स्टेट वेरिएबल्स नहीं, पाथ फंक्शंस हैं, रास्ते पे डिपेंड करते हैं। कितने बच्चों का सही आया फटाफट से बता दो ये तो। कितने बच्चों का वन आया? एग्जैक्ट पढ़ाया था, देखो लिखा के की पॉइंट पढ़ाए थे, एग्जैक्ट क्वेश्चन आया है ये, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, चलो ठीक है, ऑसम।
Match the column, again चार नंबर का क्वेश्चन, इससे ज्यादा हलवा कुछ नहीं हो सकता। शाबाश, पहले वालों का बिल्कुल सही आया। ये बोलो, इसमें ट्रिक बताता हूँ फास्ट करने की। देखो हमेशा एक एक चीज देख लिया करो। ए में टू वन थ्री, तो पहले ए देखो, आइसोथर्मल मतलब टेम्परेचर कांस्टेंट, ए का टू, ए का टू हो गया भाई साहब, ए का टू, ए का टू, तुम हटो तुम हटो। बी में चेक कर लो बस अब सिंपली, बी क्या है, आइसोकोरिक, कोर मतलब वॉल्यूम, कोर मतलब वॉल्यूम, बी का थ्री, बी का थ्री, बी का थ्री, बी का थ्री। सेकेंड ऑप्शन देखो सबका सही आ रहा है लगभग लगभग। इसमें बच्चे बोल रहे थे जब इसमें हमने सेंटर के बाहर लाइव रिएक्शन कैच करते ना, बच्चे बोल रहे थे सर आपने जो सुपर मेगा रिवीजन सीरीज में ट्रिक बताई थी, आइसो बार, बार मतलब प्रेशर, थर्म मतलब हीट, सर उससे तुरंत सॉल्व हो गया। देखो ये ठीक है यार, हलवा है, चार नंबर बढ़ रहे हैं बताओ आप, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन गलत नहीं होने चाहिए, ठीक है। चलो अब इस पे आते हैं जरा अपन, ये भी सिंपल क्वेश्चन ही है, बच्चों ने तो सॉल्व कर ही लिया इसको, ठीक है। क्या है, हाफ मोल, मार करते जाओ और लिखते जाओ, n equal to half, ideal monoatomic gas, monoatomic, ठीक है, heated at constant pressure one ATM, P is equal to ATM में मत लो, बार में लो, टेन की पावर फाइव बार, ये ले लो आप, टेन की पावर फाइव बार, वन एटीएम मतलब टेन की पावर फाइव बार, वन एटीएम मतलब टेन की पावर फाइव बार। इतना डिग्री से इतना डिग्री तक करा है। टेम्परेचर फाइनल केल्विन में लिखो हमेशा, टेम्परेचर इनिशियल ट्वेंटी प्लस टू सेवेंटी थ्री, बाद में जोड़ लूंगा। वर्क डन बाय गैस कितना है, अच्छा कांस्टेंट प्रेशर पे काम हो रहा है, कांस्टेंट प्रेशर पे काम हो रहा है, तो वर्क डन बाय गैस, मुझे मैं फॉर्मूला भूल गया, कोई बात नहीं, integration P D V, P constant है बाहर आ जाएगा, integration D V P delta V, इसका मतलब हो गया, मैं क्योंकि फॉर्मूला भूल गया कोई बात नहीं, मैं हाथों हाथ डिराइव कर रहा हूं, P V final minus V initial, इसका मतलब P V final N R T final minus N R T initial. बस अब वैल्यू रख दो, मैं फॉर्मूला भूल गया था, ये मैंने तो याद कराया था लेकिन मैं खुद ही भूल गया मान लो, तो मैंने तीस सेकंड में डिराइव कर लिया। तो ये क्या आएगा, एन कितना है हाफ, आर कितना है eight point three one, temperature final minus initial, difference लेना है टू सेवेंटी थ्री, टू सेवेंटी थ्री कट जाएगा, ये आ जाएगा सेवेंटी थ्री, सेवेंटी। तो बस thirty five into eighty one, thirty five into eighty one, मतलब सॉरी थर्टी फाइव इंटू एट पॉइंट थ्री वन। इसमें भी ट्रिक बताता हूँ, ऑप्शन देखो आप लोग, ऑप्शन दूर दूर है तो आप तो सिंपली थर्टी फाइव को एट से मल्टीप्लाई कर लो। देखो जब मैं क्वेश्चन करा रहा हूँ ना, तो जिस तरह से मैं कैलकुलेशन कर रहा हूं वो भी सीखा करो आप, ये सब चीजें टाइम बचा के आपको टॉपर तभी बनाएंगी। तो देखो ऑप्शन दूर दूर हैं तो यार मैं पूरा मल्टीप्लाई क्यों करूं, मैं तो सीधे 35 को 8 से मल्टीप्लाई कर लूंगा, एट फाइव जा फोर्टी, कर लगा फोर, ट्वेंटी फोर, टू एट्टी, two eighty के नज़दीक कौन सा है, 280 के नज़दीक है सेकंड ऑप्शन। समझ गए, समझ गए, आ गया आंसर, वेरी गुड, काफी सारे बच्चों का आंसर आ गया, शाबाश, मजा आ गया सर, मजा आ गया, ठीक है ना। अगेन देखो एकदम सेम क्वेश्चन नोट्स में कराया, अगर आप esaral ऐप खोल के देखोगे है ना, एकदम सेम क्वेश्चन देखो यार, एक बार ए से जा रहा है, एक बार बी से जा रहा है, बताओ क्या यू, क्यू और डब्ल्यू, डब्ल्यू तो है ही नहीं, यू और क्यू में कौन सा ऑप्शन होगा? अभी आपको रिवीजन में भी करवाया देखो ये तो, और एग्जैक्टली सेम क्वेश्चन इस टाइमिंग पे मैंने esaral ऐप में करवाया था। देखो आपको दिखाता हूं, आप भी बोलोगे यार क्या बात है एकदम सर, कितना टाइमिंग है, कितना टाइमिंग है, इसको खोल के रखते हैं। देखो अपने मैं इसलिए रेफरेंस लिख देता हूँ ताकि आपको रेफर करना हो ना esaral ऐप में वो वाला पार्ट, तो वो वाला पार्ट रेफर कर लेना, ठीक है। देखो तो हम जाते हैं thermodynamics, thermodynamics, thermodynamics chapter open हो जाओ। कहाँ था वो? फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स, ये लेक्चर का नाम है। फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स में गए हम, ठीक है। और टाइमिंग क्या थी? 1635। फुल एनिमेशन के वीडियोस हैं 1655। देखो पूरे एनिमेशन के साथ में एक एक चीज़ समझाइए। देखो यहाँ पर गैस मॉलिक्यूल कैसे चलते हैं, क्या होता है, आपकी ज़िंदगी में मज़ा आ जाएगा। देखो ये देखो कि फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स, नीचे आग लगा दी, कैसे चेंज होएगा, क्या यू बढ़ेगा, फील आती ना फिजिक्स की, तो क्वेश्चन यूं सॉल्व होते हैं, है ना। अपन जाते हैं 1655 पे, देखो ये रहा सेम क्वेश्चन, वो ये रहा सेम क्वेश्चन, अपन ने 3 में कराया, उसने 2 में पूछ लिया, एग्जैक्ट सेम क्वेश्चन है देखो ये, ठीक है। तो यार अब ये सही होना चाहिए। देखो वही अपने वीडियो लेक्चर में से क्वेश्चन आते हैं, सर यू चेंज नहीं होगा, delta U, delta U same है, you change नहीं होगा, तो ये गया और ये गया, अब ये दोनों बच गए। अब सर डब्ल्यू जिसमें ज़्यादा, बच्चों का आंसर ही आ गया कईयों का सर, और क्यू अलग अलग होगा, ये गया ये गया, क्योंकि ओ sorry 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 sorry, हाँ क्योंकि डेल्टा यू बराबर है भाई, delta U A delta U B, option rejection करता हूँ मैं अब। और क्यू अलग अलग है क्योंकि वर्क डन अलग अलग है, तो क्यू अब दो ऑप्शन बचे, अब ये तो वैसे ही गया क्योंकि क्यू सेम नहीं है, तो ये ऑप्शन ही बचा। चेक कर लो, ए में क्यू ज़्यादा है, ए में क्यू ज़्यादा है, काम खत्म। तो ये थर्ड ऑप्शन सही आ रहा है, बहुत बढ़िया, मेजोरिटी बच्चों का सही आ रहा है ये, शाबाश, ठीक है। चलिए अब देखो मैंने आपसे बोला था फॉर्मूले का सीधा सीधा सवाल आएगा, इस फॉर्मूले का सीधा सीधा सवाल आएगा। For an adiabatic expansion of an ideal gas fractional change in its pressure is equal to, मतलब dP by P, fractional change in pressure equal to पूछ रहा है ये, फ्रैक्शनल चेंज इन प्रेशर पूछ रहा है ये। ये कैसे निकालें, ये कैसे निकालें? सर आपने बताया था स्लोप जो होती है, आपने बताया था स्लोप जो होती है माइनस मामा अपॉन पी बाय वी, ये होती है sir, minus gamma upon P by V, ये स्लोप होती है। अभी फॉर्मूला पढ़ाया था minus gamma P by V. Bulk modulus से याद कर लिया करो, अगर डिराइवेशन नहीं हो ना तो सेकंड अप्रोच बल्क मॉडुलस से कर लिया करो। बल्क मॉडुलस क्या होता है ये तो याद रहता है हमको, ये कितना होता है गामा पी के बराबर होता है। तो यहां से निकाल लो, पी को नीचे ले जाओ भाई, यहां से कर लो या यहां से कर लो, जैसे भी याद आ जाए। हमें चाहिए dP by P, dP by P, P नीचे आएगा, वी डीवी ऊपर जाएगा, minus gamma dB by V, ये हमारा आंसर हो गया। चेक करो कौन सा option, option number one, minus gamma dV by V. सारे बच्चों का आंसर सही आ रहा है इसमें, minus gamma dV by V, option number one is the correct answer. ठीक है, अब देखो डायरेक्ट फॉर्मूले पे था, अब आप ब्लेम नहीं कर सकते सर मैं तो फॉर्मूला याद करके नहीं गया था। अरे माइंड मैप भी पढ़ लिए होते ना ढंग से तो सवाल हो जाता और चार नंबर मिल जाते फोकट के, फोकट के नहीं मेहनत के। ठीक है, तो याद रखना। चलो अब ये थोड़ा सा सॉल्व कराने वाला क्वेश्चन आ गया भाई। सीपी गिवन है, सीवी गिवन है, क्वेश्चन में गिवन है, कांस्टेंट प्रेशर पे हीट कर रहे हैं, कांस्टेंट प्रेशर पे हीट कर रहे हैं। वैसे यहाँ पर डेल्टा होना चाहिए था, क्वेश्चन में मिस्टेक हो गई है, डी नहीं होना चाहिए, डेल्टा होना चाहिए यहाँ। हो सकता है JEE मेन ने डी दिया है वहां पर, कोई बात नहीं, डी भी हो सकता है वैसे तो ठीक है, डी भी सही है, गलती नहीं है, छोटा चेंज भी तो हो सकता है, सही है, कोई दिक्कत नहीं। तो आपको डेल्टा यू, डेल्टा क्यू और वर्क डन का रेशो बताना है कांस्टेंट प्रेशर में। देखो फॉर्मूले वाला सवाल आया, कांस्टेंट प्रेशर का मतलब होता है आइसोबारिक, आइसोबारिक मतलब डेल्टा क्यू, आइसोबारिक में तो N C P delta T होती है। डेल्टा यू हमेशा जिंदगी में सेम है, F by two N R delta T, F by two R का मतलब N C V delta T, delta U हमेशा N C V delta T होती है। वर्क डन कितना होता है इसमें आइसोबारिक में, पी डेल्टा वी, अभी डिराइव करा था थोड़ी देर पहले, P delta V work done होता है, that is N R delta T. अब डिवाइड कर लो यार, रेशो ले लो, तो ये कितना हो गया Seven by two N R delta T, ये कितना हो गया five by two N R delta T, ये कितना हो गया one N R delta T. तो रेशो ले लो, डी यू कितना है five by two, D Q कितना है सेवन बाई टू, ये कितना है one, five by two seven by two one, two उधर ले जाओ फाइव सेवन टू, काम खत्म। देखो कहाँ कैलकुलेशन लगी, सोच के देखो कहाँ कैलकुलेशन लगी। मैं वही तो कह रहा हूँ, कल स्ट्रेटेजी में भी यही बताया था। JEE मेन में 50 से 60% क्वेश्चंस इजी आते हैं, बच्चों को फॉर्मूले याद नहीं होते हैं, बेसिक्स ही याद नहीं होते, तो 50-60% तो वहां चोट हो जाती है। अब इसमें बताओ यार, तीनों फॉर्मूले तो लिखे हुए हैं, कहाँ कैलकुलेशन हुई ज़्यादा, राइट? फोड़ देंगे अपन, फोड़ देंगे, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। अब देखो क्या सवाल है। In the reported figure, figure गोला बना हुआ है, मैं गोला बना देता हूँ यहाँ पर, ऐसे गोला बना हुआ है। Heat energy absorbed by system in going through a cyclic process is dash pi joule. तो एक साइक्लिक प्रोसेस हो रहा है, ये प्रेशर का ग्राफ है किलो पास्कल में, और ये वॉल्यूम का ग्राफ है लीटर में, है ना। ये गोला बन रहा है, ऊपर 40, 20, 20, 40। अब आप विश्वास नहीं करोगे, ये मैंने लेक्चर में, ये अभी 2021 में सवाल आया है, मैंने लेक्चर में बोला था एग्जैक्ट 23, 25 पे देखना आप, आप, आप बोलोगे सर क्या चल रहा है, मतलब esaral के लेक्चर को देख के ये बनते हैं क्या? लिटरली बता रहा हूं मैं आपको, देखो 23, 25 ये लेक्चर का पार्ट है, इसमें तो काफी सारे एनिमेशंस और बिल्कुल क्लियरली देखो एग्जैक्ट सेम सवाल, एग्जैक्ट सेम सवाल, वर्क डन निकला है किलो पास्कल और मैंने सेंटीमीटर क्यूब में दे दिया था, नो लीटर में दे दिया, यूनिट चेंज करना है। और इसमें बताया भी था कि भाई साहब कैसे सॉल्व करना होता है इसको, यहाँ अलग अलग दे दें तो भी कैसे सॉल्व करना है, सेम दे दें तो भी कैसे सॉल्व सॉल्व करना है। एग्जैक्ट सेम सवाल आ गया। देखो ये अपना सवाल और ये 2021 का सवाल, अपने तो भैया 2021 से पहले के लेक्चर है। सर ऐसा तो नहीं है कि आपने मतलब ये देखकर लेक्चर में डाल दिया हो। भैया मैं फिर वही कह रहा हूँ, जो लेक्चर पढ़ते हैं ना यार, लेक्चर के भी सवाल तुमने ढंग से कर लिए ना, 70% पेपर यूं का यूं सॉल्व हो जाएगा, सीरियसली बता रहा हूँ।
यार अब इससे ज्यादा एग्जैक्ट सवाल और क्या जान लोगे क्या बच्चे की? सोच के देखो यार, ये रहा आपके सामने सवाल और ये रहा आपके सामने सवाल। हीट निकालना है, साइक्लिक प्रोसेस है, हीट वर्क डन के बराबर होती है साइक्लिक प्रोसेस में, तो वर्क डन निकालना है। लो एग्जैक्ट सेम सवाल हो गया। तो बस सर्कल का area radius one into radius two, दोनों रेडियसेस को मल्टीप्लाई करना। कई बार बेईमानी करके यहां पर अलग दे देते हैं, यहां भी ट्वेंटी यहां भी ट्वेंटी, अभी तो सेम है, लेकिन area pi radius one radius two, तो पाई रेडियस वन कितना है twenty by two ten kilo pascal, ten की पावर थ्री। रेडियस टू कितना है टेन लीटर, टेन लीटर का मतलब इतना मीटर क्यूब, ये पास्कल ये मीटर क्यूब, तो दोनों ऐसा यूनिट में आ गए। देखो किलो पास्कल मतलब इतना हो गया और लीटर मतलब इतना मीटर क्यूब हो गया। ये से ये हटाओ, हंड्रेड पाई, हंड्रेड पाई जूल्स। तो फिल इन द ब्लैंक्स में क्या फिल करोगे हंड्रेड, तो फिल इन द ब्लैंक्स में क्या फिल करोगे हंड्रेड। सर ऐप वाले वीडियो लेक्चर यूट्यूब पे मिलेंगे? नहीं बेटा, ऐप वाले लेक्चर सिर्फ ऐप में मिलते हैं। ऐप वाले लेक्चर के कुछ एक सैंपल दो तीन पाँच परसेंट हमने यूट्यूब पे डाल रखे हैं जस्ट फॉर सैंपल्स। ऐप वाले लेक्चर का लेवल यूट्यूब के लेक्चर से बिल्कुल अलग है। यूट्यूब के लेक्चर अगर यहाँ पर हैं तो ऐप के लेक्चर्स यहाँ पर हैं। बहुत ज़्यादा डिफरेंस है एनिमेशन और सारी चीज़ों में। ये रिवीजन लेक्चर्स हैं, वो पूरे लेक्चर्स हैं, ठीक है। हंड्रेड, तो आंसर हंड्रेड आ गया। अब गलती मत करना, देखो ये सवाल आ जाए, ये सवाल एच सी वर्मा में भी है, है ना, ऐसा एक सवाल, ठीक है। चलिए अब फर्स्ट लॉ के थोड़े से सवाल करते हैं, ठीक है। फर्स्ट लॉ के थोड़े से सवाल कर लेते हैं अपन अभी, ये तो बंद है, ठीक है। हाँ, फर्स्ट लॉ का एक सवाल कर लेते हैं। ये थोड़ा सा इसको मैं मीडियम लेवल का सवाल बोलूँगा, इसमें इन्होंने थोड़ा सा लैंग्वेज में घुमा दिया। अब ये थोड़ा सा मीडियम लेवल का सवाल है, ट्राई करो। लैंग्वेज में घुमा दिया, हो सकता है आंसर गलत आए। अपन मीडियम भी करेंगे, अपन टफ भी करेंगे, अपन इजी भी करेंगे, ट्राई करो सब लोग, ठीक है। चलो इलेक्ट्रिकल अप्लायंस सप्लाई, ये थोड़ा सा अजीब सा क्वेश्चन है, ऐसे आते नहीं है जनरली, लेकिन फिर भी आ गया तो हमें हैंडल करना आना चाहिए। एक अप्लायंस है जो कि इतना सप्लाई कर रहा है पर मिनट, तो delta Q by time T given है 6000 डिवाइड बाय मिनट 60 सेकेंड्स, ठीक है। If system delivers a power of इतना, सिस्टम डिलीवर कर रहा है, कोई गैस भरी होगी, वो सराउंडिंग को, सराउंडिंग पे वर्क कर रहा है, सराउंडिंग पे वर्क कर रहा है, 90 वॉट से पावर है, work done by time is equal to 90 given है। तो डेल्टा क्यू से हम हीट सप्लाई कर रहे हैं, वर्क डन वो वर्क कर रहा है, ठीक है। अब कितना समय लगेगा इंटरनल एनर्जी को बढ़ाने में इतने से, तो हमें डेल्टा यू गिवन है, मैं वेरिएबल लिख लेता हूं, देखो पहले 2.5 पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर थ्री, और हमसे टाइम क्वेश्चन मार्क पूछा जा रहा है, टाइम क्वेश्चन मार्क। तो कैसे सॉल्व करेंगे, इक्वेशन लिख दो, delta Q is equal to delta U plus W. अब टाइम से डिवाइड कर दो सब जगह, टी टी और टी, वैल्यू डाल दो, delta Q by delta T की वैल्यू कितनी है, 100 है, ये काटा पीटी मचा दो। डेल्टा यू की वैल्यू कितनी है, 2.5 इंटू टेन की power three divided by T, W by T की वैल्यू कितनी है, 90। तो बस टी की वैल्यू आ जाएगी 10, मतलब ये 10 आ जाएगा, तो टी की वैल्यू जो आ गई, आप सॉल्व कर लेना अब तो यार, 2.5 इंटू टेन की पावर 2, 2.5 इंटू टेन की पावर 2, 2.5 इंटू टेन की power 2, ten ten, answer is 1, answer is option number 1। Value रख दी हमने, कर लोगे? 2.5 इंटू टेन की पावर 2 आई है, ठीक है। तो देखो क्वेश्चन से हमने वापस से समझते हैं, इतना सप्लाई कर रहा था, इतनी हीट दे रहा था पर मिनट, सेकंड में कन्वर्ट करा, सिस्टम इतनी रेट इतनी पावर से वर्क कर रहा था, डब्ल्यू बाई टी उतनी 90, डेल्टा यू की वैल्यू इतनी थी, टी पूछ लिया, इक्वेशन लिख दी, वैल्यूज डाल दी, सॉल्व हो गया, ठीक है, ऑसम, मजा आ गया। अब देखो ये क्वेश्चन है मार्च की शिफ्ट का, ऐसा सिमिलर क्वेश्चन आपको एडियाबैटिक प्रोसेस में esaral ऐप में मिल जाएगा। मैं वही तो कह रहा हूँ, आपने अगर ऐप के वीडियोज बहुत मेहनत और एक एक माइन्यूट चीज पे ध्यान दिया यार, तभी तो रैंक्स आती है बच्चों की।
देखो थोड़ा सा डायग्राम आपको अजीब लगेगा इसमें, इस पे तीन सवाल आए हैं। देखो मैंने फिर बोला था एडियाबैटिक, उस पे तीन सवाल आए हैं, same question again and this is same question again, work done in adiabatic process. तो तीनों क्वेश्चन सेम तरीके से होंगे, ध्यान देना एक पार्ट पे ही, बाकी दो क्वेश्चन आपके होमवर्क में मिलेंगे आपको। इस पार्ट पे ध्यान देना, बाकी सवाल सेम तरीके से सॉल्व होंगे। देखो तो एडियाबैटिक प्रोसेस में ये यूं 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 करके जा रहा है, इसकी टेंशन मत लो, अपन तो चुपचाप यूं बनाते हैं। देखो पीवी डायग्राम अपन बनाते हैं यहाँ पर, देखो पीवी डायग्राम बनाता हूं मैं यहाँ पर सिर्फ इतने से पार्ट का आपके लिए। तो ये कितना था, 200 था, ये कितना था, 100 था, ये कितना था, ये यहाँ पर 3, और ये कितना था, 4। ये है मीटर क्यूब में और ये है पास्कल में, ठीक है, सब ऐसा यूनिट में है। अब एक चीज देखो, पहले ऑप्शन से ट्रिक देखो आप, फिजिक्स से अगर आपने मोहब्बत कर ली ना, मैं सही बता रहा हूँ, मतलब फिजिक्स आपको बहुत रिवॉर्ड करेगी यार। वॉल्यूम घट रही है कि बढ़ रही है बोलो एडियाबैटिक में, वॉल्यूम घट रही है कि बढ़ रही है एडियाबैटिक में बोलो पहले आप, वॉल्यूम घट रही है कि बढ़ रही है? सर घट रही है, घट रही है। एक बच्चा बोल रहा है सर हिंदी में भी कोर्स है ना बेटा, आने वाला है, हिंदी में सारा मटेरियल बन चुका है, अब टेस्ट भी धीरे धीरे हिंदी में कन्वर्ट हो रहे हैं हिंदी मीडियम के लिए, टेंशन मत लो, सारा मटेरियल तो हिंदी में कन्वर्ट हो ही चुका है, अब टेस्ट भी ग्रेजुअली होते जाएंगे और वीडियो लेक्चर तो हिंदी इंग्लिश के मिक्स है तो समझ में आ जाएंगे, ठीक है ना। इस पे फोकस करते हैं। बोलो वॉल्यूम घट रही है कि बढ़ रही है? सर वॉल्यूम घट रही है। अब मुझे बताओ, मैंने आपको क्या सिखाया था, जब वॉल्यूम घटती है, वॉल्यूम घटती है तो वर्क डन पॉजिटिव होता है कि नेगेटिव होता है? एक बात बताओ, वर्क डन पॉजिटिव होगा कि नेगेटिव होगा? वॉल्यूम घट रही है भाई साहब, वॉल्यूम घट रही है तो नेगेटिव होगा, पॉजिटिव नहीं होगा। तो दो ऑप्शन तो रिजेक्ट ही कर दो, दो ऑप्शन तो रिजेक्ट ही कर दो। और जब भी JEE मेन जैसा एग्जाम हो, जब दो ऑप्शन रिजेक्ट हो जाएं तो तुक्का मार दिया करो। ये मैं चलो अलग स्ट्रेटेजी बनाऊंगा गेसिंग कैसे करनी चाहिए, अभी बता रहा हूं, दो ऑप्शन रिजेक्ट हो जाए तुक्का मार दिया करो। जनरली चार पांच क्वेश्चन मिलके पॉजिटिव मार्क्स दे ही देते हैं, लेकिन दो जेन्युइनली होने चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए अक्कड़ बक्कड़ बम्बे वो अस्सी नब्बे पूरे सौ अबे तू गया, ऐसा नहीं होना चाहिए, लॉजिकली होने चाहिए। वर्क डन नेगेटिव आएगा, दो ऑप्शन रिजेक्ट हो गए, लेकिन अब कैलकुलेट करना पड़ेगा।
ठीक है, तो अब कैसे कैलकुलेट करें? चलो मैंने दो ऑप्शन तो आपके रिजेक्ट करा दिए, अब मैग्नीट्यूड निकालना है। एडियाबैटिक प्रोसेस में जो वर्क डन होता है उसका फॉर्मूला मैंने आपको याद करने के लिए बोला था, P final V final minus P initial V initial upon one minus gamma. Value रख दो बस। अब आप P final कितना है, ये है फाइनल पोजीशन, ये है इनिशियल पोजीशन, जहां से जाके जहां पहुंच रहा है। P final कितना है 200, V final कितना है 3, P initial कितना है 100, V initial कितना है 4, 1 माइनस मामा कितने हैं, गामा है सर, वो मामा थोड़ी है, गामा क्वेश्चन में दे दिया 1.4। कैलकुलेट कर लो यार, 600 minus 400 200, 200 divide by minus point four, that is minus 500 joules. That's it, minus 500 joules answer आ गया, माइनस 500 जूल्स आंसर आ गया। आप कैलकुलेशन मिस्टेक मत करना, 200 बाय पॉइंट फोर, five minus five minus five hundred joule आएगा, ठीक है। आपने गलती गामा माइनस वन भी लिख दिया ना, टेंशन मत लेना। आपने देखो अब आपने क्या है, बच्चों को इसलिए मैं बोलता हूँ फिजिक्स से सोचो, आंसर नेगेटिव आना चाहिए। अगर आपको फॉर्मूला गलत भी आ जाता ना गामा माइनस वन, तो भी आप सही कर लेते एग्जाम में कि ठीक है फॉर्मूला गलत याद होगा, आंसर तो माइनस ही आएगा, ठीक है। कई बच्चे इसमें पता है कैसे तुक्का लगाते हैं, कई बार गलत हो जाता है ये। कई बच्चे कैसे सोचते हैं देखो बताता हूँ यार, नेगेटिव हो गया, दो ऑप्शन बचे, अच्छा JEE मेन ने कंफ्यूज करने के लिए 400 और माइनस फोर हंड्रेड दे रखा है, JEE मेन ने कंफ्यूज करने के लिए 400 और माइनस फोर हंड्रेड दे रखा है, मतलब आंसर तो 2 होगा। जो बिना सॉल्व करे मार करना होता है ना, तो ऐसे सोच लेते हैं कई बार, वो भारी पड़ जाता है यहाँ पर। अच्छा JEE मेन ने कंफ्यूज करने के लिए माइनस और प्लस दे रखा है तो माइनस मार्क कर देते हैं, लफड़ा नहीं, वन आंसर है इसका माइनस फाइव हंड्रेड, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। अब सेम क्वेश्चन है, वर्क डन पूछ रहा है, V initial V final, P initial P final. अब इसमें आपको P final गिवन नहीं है, देखो गामा गिवन है, सेम क्वेश्चन है, कंप्रेस्ड, ये V initial ये V final, मीटर में कन्वर्ट कर लेना, ये P इनिशियल, वर्क डन पूछ रहा है, वर्क डन का formula P final V final minus P initial V initial upon one minus gamma. बोलो मेरे मामा सर ये गिवन है क्या? गिवन है। ये गिवन है क्या? गिवन है। ये गिवन है, पर ये तो गिवन ही नहीं है और ये गिवन है। अब इसका मैं क्या करूं, क्या करूं मैं, क्या करूं? अरे कुछ मत कर तू, इसको निकाल पहले। अब क्वेश्चन ने लेंथ बढ़ा दी, क्वेश्चन ने लेंथ बढ़ा दी सॉल्व करने की हमारी। अब यार एक ही क्वेश्चन और लगानी पड़ेगी, पी इनिशियल, बदतमीज पी इनिशियल निकालने के लिए यार बहुत मेहनत करवा रहा है क्वेश्चन यार, यार बहुत मेहनत करवा रहा है। तो मैं लगाऊंगा पी फाइनल वी फाइनल की power gamma, P initial V initial की पावर गामा। तो पी इनिशियल निकालना है, वी फाइनल की वैल्यू रखते हैं 200 किलो पास्कल, 200 इंटू टेन की power 3। V final, V final कितनी थी सेंटीमीटर, 300 में 3, 300 सेंटीमीटर में ले लो, कट जाएगा वो 1.5। P initial 1200 centimetre cube 1.5, centimetre cube से सेंटीमीटर क्यूब काट दो क्योंकि पावर सेम है, और 300 से ये 4 टाइम्स काट दो, तो 400 की पावर 1.5, 4 की पावर 1.5। यार बहुत मेहनत करवा रहे हो यार आप। 3 बाई टू, टू थ्री जा एट, तो पी इनिशियल आ गया 200 बाई एट इंटू टेन क्यूब। पी इनिशियल की वैल्यू आ गई, अब पुट कर दो यहाँ पर विद प्रॉपर यूनिट। बड़ा सवाल है लेकिन डुएबल सवाल है, तो आप चाहो तो इसको फर्स्ट राउंड में छोड़ सकते हो टेस्ट स्ट्रेटेजी के दौरान पे, सेकेंड राउंड में आप इसको ले सकते हो क्योंकि ये क्वेश्चन टफ नहीं है। मेरा मतलब है कि डुएबल है पर लंबा क्वेश्चन है। एक होता है टफ, एक होता है लंबा। ये लंबा क्वेश्चन टाइम कंज्यूमिंग है ये, क्योंकि इसमें यूनिट भी गंदे गिवन है और कैलकुलेशन भी पूरी करवाएगा। अब कर लेंगे, अब कर लेंगे, आ जाएगा आंसर, आ जाएगा 480। अगेन सेम सवाल, इसको मैं छोड़ रहा हूँ। इतनी वॉल्यूम एसटीपी पे था, इतने से इतने पे कर दिया, इतना गामा था, एयर वर्क डन बताओ। ठीक है, सेम क्वेश्चन है अभी। ठीक है, चलिए अब ये सबको अपने आप करना है। अब हम कार्नोट साइकिल पे जंप कर गए हैं। कार्नोट साइकिल का एकदम सिंपल फॉर्मूले पे आपको सवाल पूछा जा रहा है। 60% एफिशिएंसी का मतलब होता है eta is equal to 60 by 100। करो अपने आप सॉल्व करो, फिर बताऊंगा सॉल्यूशन। करो।
आया answer. Heat engine, temperature of source, अच्छा इतनी एफिशिएंसी, और सिंक। सर अब ज़्यादा कौन है कम कौन है ये कैसे पता पड़े? सोर्स और सिंक। ओके, सोर्स हमेशा हीट इंजन जो रहता है, हीट इंजन में क्या होता है, इंजन जो सोर्स होता है, मैं भूल गया यार, अब मैं भी आपकी तरह भूल गया, मान लो मैं बच्चे की एक्टिंग करता हूँ सर, आपको तो याद ही होगा ना, पर मेरे को आपके लेवल में आके बताना होता है क्वेश्चन को, इसलिए मैं आपकी तरह से एक्टिंग करता हूँ। ये इंजन है, ये ये क्या करता है, पेट्रोल जलता है, वहाँ बहुत हाई टेम्परेचर होता है, सोर्स हाई टेम्परेचर पे होता है, वहाँ से वो हीट लेता है और ठंडक में धुआँ छोड़ता है, तो लो टेम्परेचर पे वो सिंक, सिंक मतलब कहाँ पे धुआँ छोड़ता है, तो सिंक मतलब लो टेम्परेचर होता है। अच्छा, तो मुझे टी लो निकालना है बेसिकली, और टी हाई गिवन है 127, नहीं, प्लस 273, that is 400 kelvin. तो ईटा कितना होता है, 1 minus T low by T high. देखो इतना सिंपल क्वेश्चन है अभी ये। तो point six is equal to 1 minus T low upon 400। तो टी लो कितना आ गया, अ, 160 केल्विन, पॉइंट फोर से मल्टीप्लाई आ जाएगा 160 केल्विन। अब डिग्री सेल्सियस में कन्वर्ट करना ना भूलना, डिग्री सेल्सियस में कन्वर्ट करना ना भूलना नालायकों, क्योंकि क्वेश्चन में कई बच्चों ने गलती करी थी, ये 160 भरी आए थे। यस, JEE मेन वाले इसी में परेशान करते हैं यार, ये मेरे को बहुत बुरी आदत लगती है JEE मेन की, ऐसे परेशान करते हैं। jee advance वाले कभी नहीं करते ऐसे, वो बोलते हैं भाई हम तो क्वेश्चन इतना टफ बनाएँगे, ये चिंदीवाड़े में नहीं फंसाएँगे तुमको, आता है तो आता है, नहीं आता है तो नहीं आता है। ये JEE मेन ये चिंदीवाड़ा कई बार मचाता रहता है यार, फोकट का। Minus two seventy three, minus one one three degree Celsius, minus one one. अब बोल रहा है राइट मॉड्यूलस और absolute value of the temperature. अब बच्चे को एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ टेम्परेचर का समझे मतलब कि एब्सोल्यूट है टेम्परेचर, तो 113 आएगा। अब इसमें माइनस साइन अवेलेबल नहीं होता ना वहाँ पर, इसलिए 113 भरना होगा, तो आंसर हो जाएगा इसका 113, प्लस 113 होएगा इसका आंसर। मॉडुलस भरवा रहा है तो आंसर हो जाएगा 113।
तो कई बच्चे तो ऐसे कंफ्यूज हो जाते हैं, यार डिग्री सेल्सियस में पूछ रहा है और ये एब्सोल्यूट वैल्यू बोल रहा है। अबे एब्सोल्यूट टेम्परेचर नहीं बोल रहा है, एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ टेम्परेचर बोल रहा है वो। JEE मेन जिंदाबाद है इसलिए, ठीक है। अब ये भी बिल्कुल सेम सवाल, अब थोड़ा सा इसमें अब डेप्थ में लेके चल गया, इसलिए मैं इसको मीडियम लेवल क्वेश्चन बोलूंगा। खूब सारी प्रैक्टिस कराऊंगा, चिंता मत करो आप। Carnot engine operate between two reservoir of इतना एंड इतना, सीधे सीधे दिख रहा है, ये टी लो है, टी लो टी लो टी लो, और ये टी हाई है। सर कहाँ दिख रहा है? अरे नहीं दिख रहा है तो चश्मा लगाओ। वो 900 है, ये 300 है बुड़बाक। इंजन इतना काम कर रहा है, ओ भाई साहब 1200 का काम कर रहा है, ओ भाई साहब। Heat energy delivered by the engine to low temperature, मतलब धुआं छोड़ रहा है, मतलब क्यू आउट पूछ रहा है ये, क्यू आउट पूछ रहा है ये। अब मैंने धुएं से समझा दिया ना, आप कभी जिंदगी में नहीं भूलोगे आप, ठीक है ना। तो क्या आएगा इसमें, क्या आएगा? Eta one minus T low by T high, क्या होता है? Work done by Q in होता है। और क्यू इन, पहले क्यू इन निकालनी पड़ेगी। अब जो साइकिल होता है, साइकिल बनाना पड़ता है, देखो बार बार, इसे साइकिल याद रहना चाहिए। मीडियम क्वेश्चन है, मैं आसान नहीं है ये। ये टी हाई से क्यू इन लेता है और टी लो को क्यू आउट देता है ये, और ये इससे हमें वर्क मिलता है। तो work done, work done plus Q out is equal to Q in, work done plus Q out is equal to Q in. तो पहले क्यू इन निकालो फिर क्यू आउट निकालो, थोड़ा सा बड़ा सवाल हो गया। तो देखो one minus T low by T high is equal to W बारह सौ डिवाइड बाय क्यू इन। तो पहले तो क्यू इन निकालो भाई साहब, कितना आ गया ये, कितना आ गया? Six hundred by nine hundred is equal to twelve hundred by Q in. तो क्यू इन कितना आ गया? टेंग टड़िंग टेंग टेंग टड़िंग टेंग टेंग टड़िंग टेंग, टू से कटेगा टू नाइन जा एटीन, एटीन हंड्रेड, एटीन हंड्रेड जूल्स। अब यहाँ पे लिखो एटीन हंड्रेड, यहाँ पे लिखो ट्वेल्व हंड्रेड, यहाँ पे लिखो क्यू आउट। बड़ा सवाल है, टफ भी है मीडियम लेवल का, इसलिए मीडियम से टफ बोलूँगा इसको मैं, ठीक है, घबराना मत। पर जिसको कॉन्सेप्ट आता है वो कर लेगा, जिसको कॉन्सेप्ट आता है ये डायग्राम याद होना चाहिए, इसलिए इस-, इतना एम्फेसिस किया है लेक्चर में भी इसके ऊपर में। तो क्यू आउट आ गया 600, क्यू आउट आ गया 600 जूल्स। चेक करते हैं आंसर। ओसम ओसम ओसम, 600 आ गए हो, बहुत मजा आता है ऐसे आंसर आया था जब। 600 जूल्स, पॉइंट जीरो जीरो ठीक है यार, ले पॉइंट में पूछे थे डबल डेसिमल तक पॉइंट लगाओ, कोई टेंशन नहीं, 600 जूल्स, ठीक है। मजो आ गयो सर, मजो आ गयो, अरे आ गए हो, आ गए हो सर, तो मुंह दिखने लग गया यार। अरे रेफ्रिजरेटर, अब ये रेफ्रिजरेटर वाले सवाल जनरली मीडियम लेवल के होते हैं, है ना, ये मीडियम से टफ लेवल का मान लो यार। अभी रेफ्रिजरेटर का जिसको आता है वो कर लेगा, जिसको नहीं आता है वो नहीं करेगा, ठीक है। और फिर ये एक और सवाल है लास्ट, है ना, चलो ठीक है, रेफ्रिजरेटर, चलो Carnot engine having an efficiency one by ten, okay, Carnot engine जिसकी एफिशिएंसी वन बाय टेन थी, तो वन माइनस, मैं तो लिखता जाता हूँ जो जो गिवन है, कार्नोट इंजन की तो इतनी होती है, ठीक है, उसको फ्रिज बना लिया किसी ने, वर्क डन टेन जूल है, वर्क डन टेन जूल है, heat absorbed from the reservoir at low temperature, कितनी हीट एब्जॉर्ब करी। पहले रेफ्रिजरेटर का डायग्राम बनाते हैं। ये फ्रिज है हमारा, फ्रिज क्या करता है, ठंडे को और ठंडा, लो टेम्परेचर वाले से और ठंडा, क्यू इन, उससे हीट लेता है और गर्मी में और गर्म करता है, गर्मी में गर्मी का एहसास, गर्मी में और गर्म करता है, और ये बिजली खाता है, इसको बिजली सप्लाई करते हैं हम, ठीक है, ठीक है भाई साहब। और इसकी जो एफिशिएंसी होती है, है ना, इसकी जो एफिशिएंसी डिफाइन होती है वो क्या होती है, एफिशिएंसी इसकी कैसे डिफाइन होती है, या कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस जिसको बोलते हैं हम, फ्रिज की एफिशिएंसी लिख लेते हैं यार, ठीक है, गलत टर्म यूज कर रहे हैं बट ठीक है यार, चलो यार आप बुरा मान जाओगे, कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस क्योंकि इक्वल टू कितनी होती है, क्या आउटपुट है क्यू इन, क्या खा रहा है डब्ल्यू, डब्ल्यू खा रहा है, डब्ल्यू खा रहा है, खा रहा है तो खा रहा है, डब्ल्यू गिवन है टेन जूल, पूछा क्या है क्यू इन पूछा है, क्यू इन पूछा है। अब क्यू इन बाय डब्ल्यू कितना होता है, क्यू इन बाय डब्ल्यू कितना होता है, ओ my God, oh my God, Q in by W कितना होता है, टिंग डिंग डिंग टिंग डिंग डिंग टिंग डिंग डिंग। क्यू इन बाय डब्ल्यू कितना होता है भाई साहब, ये कैसे निकालो यार मैं, यार बहुत मेहनत करवा रहे हैं सर आजकल हमसे, बहुत मेहनत करवा रहे हैं। देखो फॉर्मूला मुझे कभी याद नहीं रहते, इसलिए मैं अब क्यू इन डब्ल्यू कितना है, डब्ल्यू इनपुट देख लो दोनों, जो अंदर एरो आ रहे हैं और जो बाहर जा रहा है, एनर्जी कंजर्वेशन तो होगा इसे, ये दोनों अंदर ये बाहर, एनर्जी कंजर्वेशन तो होगा इसे। तो डब्ल्यू को क्या लिखूं, Q out minus Q in, Q out minus Q in. Oh my god, oh my god, oh my god. और सर ने एक फॉर्मूला बताया था, Q in by Q out, Q in by Q out, T low by T high. वापस से मैं आपको फॉर्मूला डिराइव करवा रहा हूं, तो क्यू इन के बदले टी लो रख दो, क्यू आउट के बदले टी हाई रख दो। अरे भाई साहब, अब यहां से T low by T high की वैल्यू निकालो, T low by T high आ गया one minus one by ten, nine by ten. इसलिए मैं टफ बोल रहा हूँ इस सवाल को, ये काफ़ी टफ पूछ लिया इन्होंने, ये मजे मजे में। T low by T high nine by ten आ गया, माइनस कर दिया यहाँ से, बस अब टी लो को नाइन रख दो, टी हाई को टेन रख दो, तो Q in divided by W ten था, टी लो को नाइन रख दो, टी हाई को टेन रख दो, तो ये आ गया नाइन। तो क्यू इन की वैल्यू आ गई नाइन्टी जूल्स, नाइन्टी जूल्स कहाँ है भाई नाइन्टी जूल्स? ओहो मिल गया, मिल गया। अब मजा आ गया यार, मजा आ गया आज तो। चौथा आंसर, वाह यार, यार आती है फिजिक्स अभी भी, यो अभी भी JEE मेन का एग्जाम दूंगा तो यार अच्छी रैंक तो आई जाएगी। सर क्या मजे कर रहे हो आप, देखो आपके सामने सॉल्व करा है तो मैंने अभी सॉल्व करा है ये अभी, मतलब जब मैं सॉल्व करता हूँ ना तो यार पूरा कॉन्सेंट्रेट होके करता हूँ। देखो इसमें फिर मुझे कुछ नहीं दिखता, क्योंकि यार तभी जाके गलती होने की गुंजाइश कम बचती है। It was really a tough question भाई, ये बहुत कम बच्चे कर पाए होंगे इसको, तो घुमा के पूछा है इन्होंने सालों ने। कार्नोट की दी efficiency, T low by T high का रेशियो निकलवाया, फिर कर दिया रेफ्रिजरेटर भाई साहब, तो रेफ्रिजरेटर का पूरा फंडा लगवा के हमसे सवाल करवा लिया पूरा का पूरा सवाल। कोई बात नहीं, कर लिया हमने, है ना। अब last question, last question, exact same question lecture में से आया है यार, मजा आ गया था जब बच्चों ने बोला ना सर ट्वेंटी थर्टी टू पे जो सेम क्वेश्चन करवाया है एफिशिएंसी का, जिससे आपको रिवीजन भी करवाया था, मेन लेक्चर में भी यही सेम लगभग डेटा सेम है, P naught to P naught और ये V naught three V naught था। <coughs> यार ये इसके लिए रिकमेंड करूंगा लेक्चर देख लेना यार, इसके लिए रिकमेंड करूंगा लेक्चर देखना। एफिशिएंसी पूछ रहा है, work done upon Q in, तो वर्क डन तो आप निकाल लोगे एरिया, वर्क डन तो निकाल लोगे आप एरिया, कितना एरिया है, ये है two P naught three minus one, ये है वन वी नॉट, एरिया कितना हो गया two into one, two P naught V naught upon Q in. Q in निकालना पड़ेगा यार अब। ओ अब यार ये लेक्चर में से देख लेना, मैं आपको बताता हूँ एग्जैक्ट लेक्चर में से। दिस इज लेंदी क्वेश्चन, इसको मैं मीडियम लेवल बोलूंगा यार, लेंदी है ये, लेंदी है थोड़ा सा। यहाँ पर आपको पहले पता करना पड़ेगा कहाँ कहाँ पर हीट एब्जॉर्ब हो रही है। क्यू इन यहाँ हो रही है और क्यू इन यहाँ हो रही है। देखो आपको एग्जैक्ट बताता हूँ, मज़ा आ जाएगा। 2032 first law of thermodynamics, first law of thermodynamics पे आते हैं 2032 पे। 20 देखो ये देखो आप, आप बोलोगे सर मतलब क्या हो रहा है ये, टिंग वही सेम सवाल, एग्जैक्ट सेम सवाल देखो, मतलब बस ये थ्री यहाँ हो गया, टू यहाँ हो गया, ए बी सी डी भी सेम, ए बी सी डी भी सेम, जैसे कि यार इन्होंने यहीं से उठाया सवाल। और इसका पांचवा पार्ट देखना आप, एफिशिएंसी निकलवाई है मैंने, इसका पांचवा पार्ट देखना, एफिशिएंसी निकलवाई है ये, मेरे को तो क्वेश्चन ही याद है ये, देखो ये एफिशिएंसी निकलवाई, देखो ये, ये पांचवें पार्ट की, ठीक है यार। इसको लेक्चर देख के कर लेना यार, मेहनत करनी पड़ेगी, पर क्यू इन निकाल लेना। वो मैं बता देता हूँ, जब आप सम करोगे, मेरे को ये क्वेश्चन याद है क्योंकि 19 by two P naught V naught आ जाएगी वो। सर कैसे याद है आपको? अरे नहीं सॉरी, गलती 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 गलती, ट्वेंटी वन बाई टू आएगी, sorry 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 my mistake, twenty one by two आएगी। मेरे को तो डेटा भी इसका याद हो गया अब। ट्वेंटी वन बाई टू आएगी। लेक्चर में ट्वेंटी थ्री बाई टू थी, यहाँ ट्वेंटी वन बाई टू आएगी, बस इतना सा डिफरेंस है। तो ये आ जाएगी फोर बाई ट्वेंटी वन आंसर है, that is equal to four hundred by twenty one, that is equal to nineteen percent. Nineteen answer होना चाहिए इसका, चेक करते हैं एक बार। ओ nineteen answer, nineteen is the answer, answer answer. Sir आपने कैसे निकाल लिया, ये नंबर कहाँ से आया सर, ये तो बता दो, ये तो आ गया वर्ड है, ये कहाँ से लिया है भैया? इन दोनों का सम लेक्चर में करवाया, वहां से देख लेना यार। अभी फिर पंद्रह मिनट लग जाएंगे मैं तो इसको सॉल्व करने में, दस मिनट लग जाएंगे यार, ठीक है, बड़ा सवाल है, इट्स लेंदी क्वेश्चन। चलिए तो भाई साहब थर्मोडायनामिक्स का थ्योरी भी हो गया और क्वेश्चंस भी इतने सारे प्रैक्टिस कर लिए, एक घंटा थ्योरी, एक घंटा क्वेश्चंस। अब नेक्स्ट वीक फिजिक्स में मैं ट्वेल्थ उठाने वाला हूं, रे ऑप्टिक्स और वेव ऑप्टिक्स, काफी दो इंपॉर्टेंट चैप्टर नेक्स्ट वीक उठाने वाला हूं मैं आज।
ठीक है, मज़ा आ गया एकदम। तो कपिल बोल रहे हैं सर मैंने आज esaral ज्वाइन किया, कुछ अभी तक कुछ समझ में नहीं आ रहा कैसे पढ़ना है। कोई बात नहीं बेटा, मेंटर गाइड कर देंगे, आप बिल्कुल चिंता मत करो, ठीक है ना। अब आप आज आए हो, आप सोचो दो साल एक साल जो भी कितना कितना नेगेटिव लेके आए होंगे, अब उसको जितना मैक्सिमम पॉसिबल होगा वो करने की कोशिश करेंगे आज, ठीक है। टेंशन मत लो, मेंटर से बात कर लेना बेटा, आज ही ज्वाइन किया है, शेड्यूल आ जाएगा आपका, संडे आ गया है तो आपको मंडे ट्यूसडे तक आपका मेंटर पूरा आपको शेड्यूल एक्सप्लेन कर देंगे, जब तक पढ़ाई जारी रखो जो आपका चल रहा था। देखो अब चमत्कार होने में समय लगेगा, ठीक है, पर आपको मेहनत करती रहनी पड़ेगी, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट वीक अपन रे ऑप्टिक्स और वेव ऑप्टिक्स लेने वाले हैं। रे ऑप्टिक्स में मैं एक नया एक्सपेरिमेंट आपके साथ में करने वाला हूं, बहुत इनोवेटिव, उससे हमारी एफिशिएंसी काफ़ी बढ़ जाएगी, ठीक है ना। वही थ्योरी और क्वेश्चंस होगा, पर एक सरप्राइज है रे ऑप्टिक्स में आपके लिए, मज़ेदार, अच्छा प्लेजेंट सरप्राइज, ठीक है। चलिए तो भाई esaral ऐप डाउनलोड करके माइंड में प्रिंट करा लेना जरूर नहीं करें। और जो कोर्सेज हैं, मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, कोर्सेज में सिर्फ फोर्टी फिफ्टी सीट्स बची थी अभी तक। दो दिन के बाद में जैसे सीट्स बढ़ जाएंगी तो भाई रेट्स बढ़ जाएंगी, ठीक है। तो अगर आपने मानस बना रखा हो, कोर्स में एनरोल करना हो, चार महीने के कोर्सेज हैं ट्वेल्थ वालों के लिए, थर्टीन वालों के लिए और सेकंड ड्रॉप वालों के लिए, तो कर लेना, डिले मत करना। और तैयारी चल रही हो तो वेल एंड गुड, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए ऑसम, मज़ा आ गया यार, मचाते रहो, फोड़ते रहो। Thank you so much guys, ठीक है, चलिए।